हेलो बच्चों, welcome to SciAstra। अब हमारे पास बहुत कम टाइम है, तो अब हम क्या करें, हम क्विक क्विक रिवीजन करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे केमिस्ट्री में, हम पहले इलेवेंथ करेंगे, चैप्टर वाइज करेंगे और फिर ट्वेल्थ के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारे प्यारे मोल कॉन्सेप्ट से, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे मैं सीधी सीधी क्वेश्चन टू थ्योरी अप्रोच ले रही हूँ, जहाँ से आपको काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं आपके एक साथ रिवाइज हो जाएँ, ठीक है। उसके लिए मैंने ये क्वेश्चन लिया है। क्वेश्चन से आपसे कहता है कि क्वेश्चन में आपको density of solution is given, density of solution is given to be 1.025 grams per litre, volume of solution is given to be 3 litres. अब उसने पूछा है वॉल्यूम ऑफ वाटर, तो अब यहाँ पे आपको आपके क्वेश्चन से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करनी बहुत ज़रूरी है। जब वो डेंसिटी ऑफ सोल्यूशन बोल रहा है, उसने आपको अगर डेंसिटी दी हुई है, आपको वॉल्यूम दिया हुआ है, आपको पता है आप मास निकाल सकते हो। Density is what? Density is equals to mass by volume. तो यहाँ से आप अपना मास निकाल सकते हो। दूसरा, जब वो पूछा volume of water required to form this solution, तो आपका वॉल्यूम ऑफ वाटर यहाँ से आपको बेसिकली उसने पूछी है volume of solvent required to form this particular solution. और तीसरी चीज़ उसने आपको दी हुई है मोलैरिटी। मोलैरिटी अगर आपको उसने दी हुई है, मोलैरिटी किसकी होगी? ऑब्वियसली सल्यूट की होगी। तो यहाँ पे उसने आपको सल्यूट का अमाउंट दिया हुआ है बेसिकली, और कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है सोल्यूशन के बारे में, और आपसे उसने पूछा है क्या? उसने आपसे पूछा है वॉल्यूम ऑफ the solvent. हमें पता है अगर मेरा एक सॉल्यूशन है तो सॉल्यूशन का मास क्या होगा? सॉल्यूशन का मास होगा mass of solvent plus mass of solute, ठीक है। तो उसी के लिए सबसे पहले using this formula density is equals to mass by volume. तो अगर मैं डेंसिटी को और मेरे इसको डेंसिटी को और वॉल्यूम को मैं अगर मल्टीप्लाई कर देती हूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा? मेरे पास आ जाएगा मास ऑफ my solution. तो यहाँ मास ऑफ my solution के लिए मैंने लिखा है density into volume. Density is 1.025 and my volume is 3000 ml, ठीक है। यहाँ से आ गया मेरा मास ऑफ सोल्यूशन। उसके बाद हम लोग आते हैं मास ऑफ सॉल्वेंट। अब मेरे को मास ऑफ सॉल्वेंट पता पड़ गया तो मेरे को मेरे वो भी पता पड़ जाएगी volume of solvent. Solvent is water और उसकी डेंसिटी कितनी होती है? डेंसिटी होती है उसकी वन ग्राम पर एम एल। तो यहाँ से बेसिकली अगर मुझे मास पता पड़ गया मेरे सॉल्वेंट का तो मुझे मेरे वॉल्यूम भी पता पड़ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने मास निकाला और हाँ मास ऑफ हमने सॉल्यूशन तो निकाल लिया था, अब मास ऑफ सॉल्यूट कैसे निकालें? तो उसके लिए आपको क्या दी हुई है? मोलैरिटी दी हुई है। अगर थ्री मोल पर लीटर की मोलैरिटी है और मैं तीन लीटर का सोल्यूशन ले रही हूँ तो क्या होगा? नंबर ऑफ मोल्स कितने हो जाएंगे? Number of moles will be volume into molarity. Number of moles is equals to volume into molarity, which is 3 into 3. So I have in 3 liters of my solution, I will be having 9 moles of NaCl.
अब हमें मोल पता पड़ गया। अब मैं मोल से मास तक जा सकती हूँ, नहीं जा सकती? मोल से मास तक कैसे जाऊंगी? Number of mole is equals to given mass upon molar mass. तो यहीं पे नाइन जो है ये मेरे हो गए number of moles is equals to given mass upon molar mass. Molar mass कितना होता है मेरे इसका NaCl का? It comes around fifty eight point five five. Nine को फिफ्टी एट पॉइंट फाइव फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, मेरे पास आ गया मेरा मास ऑफ सल्यूट, हाँ mass of solute in grams. ठीक है, अब मैंने क्या करना है, सोल्यूशन के मास में से अगर मैं सॉल्यूट का मास जो है माइनस कर देती हूँ तो मेरे पास जो मास बचेगा it will be the mass of the solvent. वही चीज़ मैंने यहाँ पे की है, ये है मेरा मास ऑफ सॉल्यूशन, ये है मेरा मास ऑफ सॉल्यूट, ये बचा हुआ जो आएगा मेरे पास आएगा मेरा mass of solvent. Mass of solvent से सीधी सीधी फॉर्मूला है, मास से मास को अगर मैं सॉरी मास से अगर मुझे वॉल्यूम निकालनी है तो मुझे क्या करना होगा, mass divided by density is equals to my volume. और कितनी आती है वो मेरा, क्योंकि मेरे वाटर की डेंसिटी वन है, इसको मैं वन से डिवाइड करूंगी वही आएगा। तो मेरे पास सीधी सीधी क्या आ जाती है, मेरी वॉल्यूम ऑफ वाटर आ जाती है। तो हमने इस क्वेश्चन में क्या क्या हमने मोलारिटी देखी, number of mole, density, volume, इन सब की इंटर कन्वर्जेंस देखी। आपके लिए यही चीज़ें जनरली वो पूछ लेता है, छोटी छोटी चीज़ों पे ध्यान देना। जैसे यहाँ पे अगर किसी ने ऐसा क्वेश्चन पहले नहीं देखा होगा तो सबसे पहले तो उसको ये लगेगा वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन अगर दिया हुआ है तो वॉल्यूम ऑफ वाटर अलग से क्यों पूछ रहा है, because अब हम यही गलती कर देते हैं बहुत सारे लोग कि यहाँ पर वो उसको आपको सोल्यूशन और सॉल्वेंट में डिफरेंस पता होना ज़रूरी है और आपके जो फॉर्मूलेज लगते हैं वो अलग-अलग होते हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान में। इसके अलावा और कौन से सवाल पूछ लेता है आपसे, इसके अलावा आपको पूछ लेगा वो कन्वर्जेंस पूछ लेगा। अगर मेरे पास, अगर से सपोज मेरे पास नंबर ऑफ मोल्स हैं, नंबर ऑफ मोल्स से मैं मास तक जाऊंगी, अगर नंबर ऑफ ये नंबर ऑफ मोल्स मेरे पास है तो मैं मास तक कैसे जाऊंगी, number of moles when multiplied by the molar mass will give me the given mass, बराबर। Number of moles when multiplied by the Avogadro number will give me what? Will give me the number of particles. इसी का एक छोटा सा एक्सटेंशन बता देती हूँ। इसमें बहुत बार क्या वो लोग पूछ लेते हैं नंबर ऑफ पार्टिकल्स के बाद वो आपको, अ, से सपोज यहाँ पे मैंने आपको कोई मॉलिक्यूल दिया हुआ है, से सपोज मैंने आपको दिया हुआ है, अम, N A C L भी, N A C L ही पकड़ लो। NaCl के केस में अगर मैं बोलूँ कि, अ, मेरे पास 1 मोल ऑफ NaCl है, 1 मोल ऑफ NaCl के इसका मतलब क्या होगा, अवागाड्रो नंबर ऑफ NaCl बराबर। बट अगर मैं पूछूँ how many number of atoms are there, uh, like are there in 1 mole of NaCl, तो 1 molecule of NaCl is made up of 2 atoms, Na and Cl। तो जब मेरे को उसने नंबर ऑफ एटम्स पूछा है तो मुझे 2 टाइम्स Na करना पड़ेगा, क्योंकि मेरा एक मॉलिक्यूल जो है वो दो अलग-अलग एटम्स से बना हुआ है। ये सवाल भी पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। Number of moles, number of moles से अगर मुझे मोलैरिटी तक जाना है तो उसको क्या कर दूंगी, नंबर ऑफ मोल्स को डिवाइड कर दिया बाय वॉल्यूम इन लीटर्स, क्या आ जाएगा मेरे पास, मोलैरिटी आ जाएगी। तो ये सारे जो इंटर कन्वर्जेंस है वो आपको ध्यान में रखने हैं। छोटी सी एक और चीज़ है हमारा प्यारा मोल फ्रैक्शन। मोल फ्रैक्शन का क्या होता है भाई, X A is equals to N A upon N A plus N B. ये क्या है हमारा मोल फ्रैक्शन है। ये है number of moles of, number of moles of particle 1 या फिर कंपोनेंट 1, और यहाँ पे हमारे पास number of moles of component 2। ठीक है, ऐसी छोटी मोटी चीज़ें हैं जो जनरली आपको आपके मोल कॉन्सेप्ट वाले, अ, जो चैप्टर है उसमें से पूछी जा सकती हैं। ठीक है, तो ये तो हुआ हमारा छोटा सा डिस्कशन अबाउट मोल कॉन्सेप्ट। ठीक है, मोल कॉन्सेप्ट के बाद, अच्छा मोल कॉन्सेप्ट में रिसेंटली एक ऐसा सवाल आया था, काफ़ी अनएक्सपेक्टेड सा था, उसमें उसने पूछा था कि, अ, इंटरमोलिकुलर फोर्सेस किस में ज़्यादा होंगे। तो उसने आपको क्या दिया था, लिक्विड्स और गैसेस दिए हुए थे, लिक्विड्स, गैसेस और, अ, सॉलिड्स दिए हुए थे, और उनमें सबसे इजीली कंप्रेस करना, अ, किसको, मतलब सबसे इजीली किसको कंप्रेस किया जा सकता है, तो गैसेस को किया जा सकता है। क्यों किया जा सकता है? गैसेस को, अ, कंप्रेस करना इजी है क्योंकि अभी उनमें जो लाइक इंटरमोलिकुलर फोर्सेस जो हैं वो बहुत ही रैंडमली अरेंज है। ठीक है, तो उसको अगर आप कंप्रेस करोगे तो गैस को कंप्रेस करना ईजी होगा क्योंकि उनमें अभी इंटरमोलिकुलर फोर्सेस कोई है नहीं, वो काफ़ी डिफ्यूज्ड है इनटू द स्पेस, तो आप गैस को कंप्रेस कर सकते हो। लिक्विड्स और सॉलिड्स में जहाँ पे ऑलरेडी इतना स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्स प्रेजेंट है उनको फर्दर कंप्रेस करना इज डिफिकल्ट। ठीक है भाई, चलो अब हम, अ, लाइक बात करते हैं हमारे प्यारे एटॉमिक स्ट्रक्चर के बारे में। एटॉमिक स्ट्रक्चर में से उन लोगों के सबसे प्यारे, लाइक उनके जो सबसे फेवरेट क्वेश्चन है I would say atomic structure के बारे, अ, लाइक चैप्टर में से वो पूछ लेता है आपको नंबर ऑफ नोड्स।
नंबर ऑफ नोड्स पूछ लेगा। अब नंबर ऑफ नोड्स के लिए आपको कुछ फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे। सबसे पहला तो आता है total number of nodes. Total number of nodes is equals to N minus one, ठीक है। उसके बाद आता है रेडियल नोड्स और आता है एंगुलर नोड्स। रेडियल नोड्स के लिए फॉर्मूला है N minus L minus one. Angular nodes के लिए आपके पास फॉर्मूला है L, where N is what? N is the principal quantum number. N क्या है हमारा? एन है हमारा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। एल क्या है हमारा? Azimuthal quantum number. इस पे काफी सवाल पूछे जाते हैं नंबर ऑफ नोड्स के ऊपर, अजीमुथल क्वांटम नंबर, ठीक है। तो ये एटॉमिक स्ट्रक्चर जो है हमारा, उसमें से उनका ये एक जो सवाल है वो काफ़ी कॉमन होता है। उसके बाद एक चीज़ और जो है वहाँ पे आप जब एटॉमिक मॉडल देखते हो, बोस एटॉमिक मॉडल से काफ़ी सवाल आने के जो है चांसेस हो जाते हैं। जब आप बोस एटॉमिक मॉडल पढ़ते हैं तो आपको वहाँ पे आता है एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला, उसके बाद आपके पास क्या आता है रेडियस का फॉर्मूला, और उसके साथ आपके पास आता है वेलोसिटी का फॉर्मूला। तो ये तीन जो फॉर्मूले हैं वो हो जाते हैं काफ़ी important. Angular momentum M V R is equals to N H by two pi. This is what, this is the angular momentum of an orbit, like where n is the uh, like nth orbit, मतलब n starting from 1 to higher numbers. और आपको किसी पर्टिकुलर ऑर्बिट का अगर एंगुलर मोमेंटम फाइंड करना है तो you can use this formula. अब वो आपसे सीधे सीधे M V R is equals to N H by two pi नहीं पूछेंगे, what they will do is वो आपको आर दे देंगे। से सपोज उसने आपको दे दिया है आर, ठीक है। अब वो आर की कोई वैल्यू दे देगा। अब यहाँ पे what is what is something that you need to know is आपको आर और एन के बीच का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो आपको क्या करेगा, आर की वैल्यू दे देगा, ठीक है। अब हमारे आर का फॉर्मूला क्या है, हमारा R is equals to N square into A naught for Bohr, like for hydrogen atom, ठीक है। For hydrogen atom N square into A naught, ये हमारा आर है। अब यहाँ से आपको ए नॉट की वैल्यू क्या पता है भाई, फाइव टू पॉइंट नाइन पिकोमीटर्स। तो यहाँ से what they will expect from you is कि आप आर बाय ए नॉट करो, उसका रूट डालो, आपका एन आ जाएगा। कि this is just for hydrogen atom, okay, भूलना नहीं इस चीज़ को। और यहाँ से एन जो है वो इधर जाके सब सॉरी इधर जाके सब्सटीट्यूट कर दो। सो, यहाँ पे आपका क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपका रेडियस जो है, रेडियस का फॉर्मूला इंपॉर्टेंट हो जाता है, और दूसरा आपका एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला बोर्स एटॉमिक मॉडल से इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद एक बहुत ही अच्छी सी आपकी स्टेटमेंट है, there is a statement in your atomic structure जहाँ पे वो बोलता है that the for one S orbital, for one S orbital the probability density, the probability density is highest at the nucleus. ठीक है, ये वाली चीज़ों को ध्यान में रखना। उसके बाद आ, आ, हमारे एटॉमिक स्ट्रक्चर में ही आते हैं हमारे वेव फंक्शंस के ग्राफ। वेव फंक्शन के जो ग्राफ्स होते हैं वो भी हमारे एटॉमिक स्ट्रक्चर में आगे जाके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जहाँ पर एक आता है वेव फंक्शन का ग्राफ और फिर आता है आपका वेव फंक्शन के स्क्वायर का, मतलब प्रोबेबिलिटी डेंसिटी का कुछ ग्राफ आता है। तो जब आप वन एस के केस में बात कर रहे हैं, ये समझ लो ये आपका वन एस है, ये आपका टू एस है, वन एस और टू एस के केस में, और ये आपकी साई है, ये आर है, और ये आपका साई स्क्वायर है, और ये आपका आर है। ठीक है, अब ये जो ये वाली जो कंडीशन हो जाती है, इसी में वो जो पिछली मैंने स्टेटमेंट आपको यहाँ पर बोली कि जो मेरा for one S orbital the probability density is highest at the nucleus, उसका uh, जो आप ग्राफ देखोगे वो यहीं से आता है। What does the graph uh, like what does the statement say to you? The statement clearly states कि यहाँ पर जो न्यूक्लियस है वहाँ पे हमारी प्रोबेबिलिटी डेंसिटी जो है वो सबसे ज़्यादा होगी। आपके ग्राफ में भी वही दिखाया जाता है। उप्स, ऐसा सा कुछ ग्राफ आता है। तो अब इसके इसमें आप देख सकते हो जो हमारा ग्राफ है, जैसे जैसे आर जीरो को टच कर रहा है वैसे वैसे मेरा जो वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस पे हम लोग ऊपर ऊपर जाते जा रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे जैसे हम जीरो को हम एक्स एक्सिस पे विच इज आवर आर, उस एक्स एक्सिस पे जैसे जैसे हम जीरो को टच करने जाते हैं हमारा वाई एक्सिस जो है वो वहाँ पे इन्फिनिटी को टच करता है। ठीक है, ये चीज़ हमें क्या पता पड़ती है, ये चीज़ हमें पता पड़ती है हमारे साई और साई। अब ये वाला कौन सा मॉडल है, अभी तक हमने देखा था बोर्स एटॉमिक मॉडल जो पिछले वाली स्लाइड में देखा। अब ये वाला जो मॉडल है that is nothing but your quantum mechanical model, quantum mechanical model of an atom. ठीक है भाई, ये हो गया आपका एक ग्राफ। दूसरा जो ग्राफ आता है वो कुछ टू एस के लिए आता है इस प्रकार।
ये आपके टू एस का एटॉमिक ऑर्बिटल है। ओ सॉरी, ये नहीं, नहीं सॉरी, ये यहाँ पे ये जो मैंने अभी ग्राफ बनाया था वो साई स्क्वायर के लिए आएगा, इसके लिए नहीं आएगा। वो ऐसे आता है और ये ऐसे आता है। तो वो आपको सीधे सीधे ग्राफ दे के पूछ लेगा कि वन एस के लिए साई का ग्राफ, वन एस के लिए सॉरी टू एस के लिए साई और साई, साई स्क्वायर का ग्राफ, और same for one S as well. ठीक है, बढ़िया। ये, ये वाले जो थे वो क्वांटम मैकेनिकल मॉडल के जो थोड़े बहुत सवाल थे। उसके बाद हमारे क्या आते हैं, वहाँ पे आते हैं हमारी पाउलीज एक्स, पाउलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, ऑफबाउस प्रिंसिपल। उससे बेसिकली हमें क्या करना है, हमें अच्छी तरीके से वहाँ पे, अ, वो लिखते आना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जब आप लिखते हो तो one thing that you have to, uh, like keep in mind is the energy of the orbitals. Energy of the orbitals. Energy of the orbitals के लिए आप क्या करोगे, एन प्लस एल रूल को करोगे आप क्या follow. N plus L rule क्या बोलता है भाई, N plus rule, N plus L rule, N again being the principal quantum number, L again being the azimuthal quantum number. N plus L rule आपको बोलता है जिसका भी एन प्लस एल ज़्यादा होगा उसकी एनर्जी ज़्यादा होगी। Higher the value of N plus L, higher will be the energy of that particular orbit. If N plus L for two different orbits comes out to be the same, comes out to be the same, जिसका n ज़्यादा होगा उसकी एनर्जी भी हायर होगी। The one with higher n, the one with higher value of n will have higher energy. और उसके लिए आपकी जो सा-, सांप सीढ़ी होती है वो, अ, काम में आ जाती है, ये वाली one S, two S, three S, four S, two P, three P, four P, ऐसे ऐसे आपको फिल करने होते हैं अपने ऑर्बिटल्स, फिर ये, फिर ये, ठीक है, ऐसे ऐसे डायरेक्शन में, पहले one S, two S, two three P, ऐसे। तो ये जो आपको, ये आपको हेल्प करता है to follow the N plus L rule. और जो फाइनली मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ अगर मैं बताना चाहूँ तो यहाँ पे मैं बताऊँगी, आपको अभी तक तो याद हो चुका होगा, the stability of half filled and completely filled orbitals. Because of what? Half filled and completely filled orbitals, uh, जो होते हैं उनमें some, there is something called as the exchange energy which makes this, uh, like these half filled and completely filled orbitals rather stable. ठीक है, अब यहीं से आता है हमारा जो पी-, वो पीरियोडिक टेबल वाला जो चैप्टर है क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, वहीं यहाँ से इस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से ही उसकी शुरुआत होती है। जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखते हो, आपके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में there comes the last shell. एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे one S two, two S two, हाँ ठीक है, one S two, two S two ले लो, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम। ये क्या, ये क्या हुआ हमारा बेरिलियम हुआ। ठीक है, अब उसमें अगर देखो तो हमारा जो लास्ट शेल जिसमें हमारा इलेक्ट्रॉन जा रहा है, which is the S, uh, sorry, uh, the shell is two and the orbital is S. तो यहाँ पे जहाँ पे मेरे, uh, जो इलेक्ट्रॉन्स है वो लास्ट जो शेल है वो, uh, not shell, orbital, जो, अ, एस ऑर्बिटल में जा रहे हैं, जिनके इलेक्ट्रॉन जो आखिरी के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एस ऑर्बिटल में जाते हैं, उनको हम बोलते हैं एस ब्लॉक एलिमेंट्स। जहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स आखिरी में पी ऑर्बिटल में जाते हैं वहाँ पे हम उनको बोलते हैं पी ब्लॉक एलिमेंट्स। तो वो कहाँ से आ रहे हैं? बेसिकली हमारे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से ही ये क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स आती है। हम क्लासीफाई करते हैं एस ब्लॉक, पी ब्लॉक और D and F block elements में। अब यहाँ पे मैं बता रही थी half filled and completely filled orbital का क्या चक्कर है। तो ionization energy, it is again a question, ionization energy of the second period elements, उसका ऑर्डर पूछा था, तो क्या hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, ये थे, ये हैं हमारे सेकंड। अब उन्होंने क्या पूछा था, इनकी आयनाइजेशन जो एनर्जी है, आयनाइजेशन एनर्जी का मतलब how much of an energy is required to eject an electron out in the gaseous state of an atom. तो उसके केस में द फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी के बारे में अगर हम बात करें तो लिथियम के बाद ये the order goes something like this. Oops, क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या है हमारे पास, वहीं पे अभी पिछले हमने देखा था one S two, two S two completely filled orbital था, हायर स्टेबिलिटी है, तो वो क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन आसानी से देना नहीं चाहेगा क्योंकि उसके पास उस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की वजह से एक हायर स्टेबिलिटी है। उस वजह से ही हमारे पास यहाँ पे एक एक्सेप्शन आता है और दूसरा आता है हाफ फिल्ड की वजह से। हाफ फिल्ड में आता है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के केस में।
पहले ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन, फिर फ्लोर। ये होगा हमारे दो exceptions in case of ionization energy. ये काफ़ी लॉजिकल है कि सीधी सीधी वहाँ पे हाफ फील्ड और कम्प्लीटली फील्ड जो ऑर्बिटल्स है आपको वो देखनी है और वहाँ से आपको आंसर निकालना है। दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर आप, आपको अगर मैं क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स में बताऊं तो it is Fajans rule. What is it? Fajans rule. Fajans rule हमें क्या बताता है भाई? फजान्स रूल हमें बताता है, Fajans rule talks about the covalent character present in a molecule, like basically जो आयनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं या फिर आयनिक कंपाउंड्स होते हैं उसमें देखो, like one thing that you need to know is कि कोई भी जो बॉन्ड होता है that is not completely ionic, neither is it completely covalent. तो उसमें हर आयनिक बॉन्ड में कहीं ना कहीं कोवेलेंट कैरेक्टर होता ही है। अब वो कोवेलेंट कैरेक्टर का एक्सटेंट क्या है ये चीज़ हमें पता पड़ती है फजान्स रूल से। फजान्स रूल हमें क्या कहता है? फजान्स रूल का कहना है कि जितना छोटा हमारा कटायन होगा, smaller the size of cation, higher will be the covalency. Smaller the size of, higher is the stable, uh, sorry, higher is the covalent character. CC मतलब कोवेलेंट कैरेक्टर, ठीक है। और वहीं पे उन्होंने अनायन के लिए क्या बोला था? अनायन के लिए उन्होंने बोला bigger the size of the anion, larger is the size of the anion, higher is the covalency. Larger uh, larger anion means higher covalency. और उसके बाद उन्होंने एक और तीसरी चीज़ क्या बोली थी, अगर कटायन और anion are of similar size तभी भी आपकी कोवेलेंसी जो है हायर होगी। If the sizes of the cation and anion, sizes of the cation and anion are comparable, क्या होगा, आपकी कोवेलेंट कैरेक्टर जो है वो ज़्यादा होगा। तो ऐसे कुछ छोटी मोटी चीज़ें हैं जो आपके पीरियोडिक टेबल में ये लोग आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फटाफट बात करते हैं केमिकल बॉन्डिंग के बारे में, ठीक है। जब हम केमिकल बॉन्डिंग के बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ पे क्या बॉन्ड्स क्या फॉर्म हो रहे हैं, बॉन्ड्स फॉर्म हो रहे हैं। बॉन्ड्स जब फॉर्म होते हैं तब हमारे पास अलग अलग मॉलिक्यूल्स बनते हैं और फिर उन मॉलिक्यूल्स की प्रॉपर्टीज जैसे उनकी shape, size, bond length, bond strength, bond order, ये सारी चीज़ें आपकी लाइक पिक्चर में आने लगती हैं।
तो सबसे पहले तो लाइक उसमें बॉन्ड्स बनते ही क्यों हैं, क्योंकि हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल होता है जिसको इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, और एक होता है हमारे पास इलेक्ट्रॉन में रिच मॉलिक्यूल जिसको इलेक्ट्रॉन्स देने होते हैं। बेसिकली एसिड्स और बेसिस के बारे में बात कर रही हूँ। देखो एसिड्स जो है, ए से एसिड, ए से एक्सेप्टर, तो acids are acceptors of electrons और bases are donors of electrons, ठीक है। अब इनके बीच में जो रिएक्शन होती है, फिर एडक्ट्स फॉर्म कर सकते हैं, अलग अलग मॉलिक्यूल्स फॉर्म कर सकते हैं, अलग अलग चीज़ें बनाते हैं। तो उनके कुछ पैरामीटर्स होते हैं, वो जो मॉलिक्यूल्स आपके फाइनली बनेंगे उनके कुछ पैरामीटर्स होते हैं। वो पैरामीटर्स क्या होते हैं? पैरामीटर्स क्या होते हैं, जैसे कि bond length, sorry bond length is inversely proportional to bond strength. जितना लंबा बॉन्ड होगा उतनी ही आसानी से आपकी बॉन्ड जो है वो टूट जाएगी। And in turn bond strength is directly proportional to bond order, to bond dissociation energy, bond dissociation energy या बॉन्ड एनर्जी, कुछ भी कह लो उसको। तो ये हमारे कुछ हो गए बॉन्ड के पैरामीटर्स, बराबर। आपकी बॉन्ड लेंथ जो है जितनी ज़्यादा जल्दी, जितनी ज़्यादा लंबी होगी उतनी जल्दी टूटेगी। और यहाँ पे हमारी बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है वो bond order, bond dissociation energy, bond energy, इन सबके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। अब इसके बाद जो इम्पोर्टेंट सवाल, मतलब या तो यहाँ से आपसे क्या पूछ लेंगे, यहाँ से आपको बॉन्ड लेंथ बताएंगे और पूछेंगे बॉन्ड स्ट्रेंथ का वो बता दो, ऑर्डर बता दो, ऐसे सवाल यहाँ से आने की प्रोबेबिलिटी है। आगे बढ़ते हुए सबसे लाइक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ आ जाती है आपकी हाइब्रिडाइजेशन, वेस्पर थ्योरी, हाइब्रिडाइजेशन। इनकी तरफ जब हम आगे बढ़ते हैं तो हाइब्रिडाइजेशन आपको लाइक अगर पूछना है या फिर आपको जानना है कि इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, हाइब्रिडाइजेशन और शेप, ये दो इंपॉर्टेंट चीज़, sorry hybridization, shape and geometry, ये जो चीज़ें हैं रिलेटेड हैं और ये आपकी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं, पूछी जा सकती हैं। तो अगर मैंने आपको बोला कि मुझे इसका हाइब्रिडाइजेशन निकालना है, हाइब्रिडाइजेशन निकालने का एक सिंपल ट्रिक है ये। जैसे अगर आपके पास एक सेंट्रल एटम है तो आपको क्या करना है, हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए नंबर ऑफ बॉन्ड्स, ये जो ये जो मैं बता रही हूँ these are, this is for a neutral molecule, ठीक है। Number of bonds, sorry number of atoms bonded to your central atom plus the number of lone pairs it has.
अब ये बात तो समझ लो कि जब अगर आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में डील कर रहे हो तो सिंगल बॉन्ड का कार्बन sp3 होगा, डबल बॉन्ड का कार्बन sp2 होगा, ट्रिपल बॉन्ड का कार्बन sp होगा, सिर्फ sp होगा, ठीक है। तो ये तो हो गई मेरी कार्बन के बारे में बात। अपार्ट फ्रॉम इट आपको ये वाली चीज़ें यूज़ करनी है, इसमें भी एप्लीकेबल है, बट ये तो आपको पता ही रहता है जनरली, ठीक है। अगर अमोनिया की बात करूँ NH3, तो नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं इसके पास, 3, और नंबर ऑफ लोन पेयर कितना है, 1, तो कितना बचा, बनेगा आपके पास, 4। 4 ऑर्बिटल से बनने वाली hybridisation basically sp3, 1 plus 3 basically 4 orbitals वाली आपके पास sp3 बन जाएगी। तो यहाँ से आप हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन के बाद जो है आपके पास आता है उसकी शेप और ज्योमेट्री आपको देखनी पड़ेगी। अब होता क्या है, अगर आपके पास न्यूट्रल मॉलिक्यूल है और उसके न्यूट्रल मॉलिक्यूल है और विदाउट अ लोन पेयर, तो उसकी तो सीधी सीधी पूरी आपकी जो शेप्स होती हैं वो आ जाती हैं, ठीक है। जब आपके पास शेप्स आ जाती हैं तो क्या होता है, अगर आपके पास ए बी टू टाइप का मॉलिक्यूल है विदाउट अ लोन पेयर, तो वो तो सीधी सीधी बात है लीनियर बनाएगा। अब ए बी टू टाइप का मॉलिक्यूल क्या होता है, जस्ट एन एग्जाम्पल, यहाँ पे भले से बॉन्ड चार बन रहे हैं बट एटम कितने हैं कार्बन को सराउंड करने वाले, वो दो ही हैं। इसीलिए यहाँ पर ये कौन सा टाइप का मॉलिक्यूल हो गया, A B two, A B two type of molecule without a lone pair, without a lone pair hence it will be linear. और इसकी हाइब्रिडाइजेशन देखो, यहाँ से हाइब्रिडाइजेशन भी निकाल पाओगे। यहाँ पे मेरे पास जो कार्बन है इसने यहाँ पे भी एक डबल बॉन्ड बनाया, यहाँ पे भी एक डबल बॉन्ड बनाया, तो number of atoms bonded 2, number of lone pairs 0, 2 से बनने वाली हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, sp। तो ये जो मेरा कार्बन है यहाँ पे वो क्या होगा, sp का, sp hybridised carbon होगा। ऐसे ही आपके पास AB2, AB3 में होता है वो ट्राइगोनल प्लेनर होता है। AB4 का अगर केस रहा विदाउट अ लोन पेयर तो वो क्या बनेगा, वो आपका बनेगा टेट्राहेड्रल, फिर trigonal pyramidal, trigonal bipyramidal which is octahedral. तो ये सारी जो आपकी छोटी छोटी शेप्स और ज्योमेट्री के बारे में बात है। अब जब आपके पास अगर लोन पेयर प्रेजेंट है तो आपके पास bent, T shaped, seesaw molecules ये सब भी आने लगते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि आपके पास लोन पेयर है नहीं है, हाइब्रिडाइजेशन क्या है। जैसे ही आपके अगर इसको देखें, अगर वाटर को देखें, वाटर के पास क्या है, वाटर में oxygen is your central atom H H और उसके पास दो लोन पेयर्स भी हैं, उसकी वजह से क्या हो जाएगा, इसका 4 आएगा नंबर, जब atom, number of atom surrounding the central atom और लोन पेयर्स को ऐड करोगे तो 4 आएगा और आपकी हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगी sp3, बट वो टेट्राहेड्रल मॉलिक्यूल नहीं होगा क्योंकि ये टाइप क्या है, A B two L two, A B two L two मतलब कि मेरा जो uh, central atom it is surrounded by two atoms and two lone pairs. उसकी वजह से ये वाली जो, uh, लाइक जो इसकी जो आएगी, uh, फाइनली शेप जो आएगी इट विल बी बेंट। ठीक है, even if it is S P three hybrid it is not a tetrahedral, क्योंकि वहाँ पे जो लोन पेयर है वो क्या करेंगे, वो रिपेल करेंगे। हाँ, रिपेल, रिपेल्शन से आ जाए VSEPR theory, lone pair lone pair repulsion is the highest, फिर आता है बॉन्ड पेयर लोन पेयर, और फिर फाइनली आता है bond pair bond pair repulsion. ठीक है, उस हिसाब से आपकी जैसी जैसी, अ, like number of lone pairs present है, जो भी प्रेजेंट है उस, उसके हिसाब से आपकी जो शेप है आपके मॉलिक्यूल की वो वेरी करती जाएगी, चेंज करती जाएगी। ठीक है भाई, ओके। तो यहाँ से तो ये बेसिक आ गया आपका कि, अ, ये मॉलिक्यूल्स होते हैं, इनमें लोन पेयर्स प्रेजेंट होते हैं, हाइब्रिडाइजेशन, शेप, ज्योमेट्री, ये सारी चीज़ें होंगी। अब उसके बाद आता है कि अगर मेरे पास ये, अ, लाइक बॉन्ड्स ऐसी फॉर्म हो रही है अलग-अलग शेप की, तो वहाँ से आपके पास कॉन्सेप्ट आता है डायपोल मोमेंट का। डायपोल मोमेंट का क्या मतलब है? डायपोल मोमेंट इंड्यूस होता है क्योंकि आपके जो बॉन्ड्स होते हैं वो पोलार होते हैं। ठीक है, तो उनकी वजह से, उन बॉन्ड्स की पोलैरिटी की वजह से नेगेटिव और positive charges starts developing on the molecule. तो बहुत, अ, लाइक ये तो बहुत ही फेमस सा एग्जांपल है एन एच थ्री और एन एफ थ्री का। ठीक है, यहाँ पे ये N F bond is more polar than this N H bond. यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन, अ, यहाँ पे, अ, फ्लोरीन जो है वो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, व्हेन, अ, लाइक, अ, लाइक वो हमारा जो पीरियोडिक टेबल का सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। बट होता क्या है यहाँ पे वो काफ़ी डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, सारे फ्लोरीन अपनी अपनी तरफ अपना, अ, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींचने की कोशिश करेंगे, उसकी वजह से क्या होगा, ये सारे अलग-अलग इसमें डिस्ट्रीब्यूट होंगे और आपका फाइनली यहाँ पे एक इक्विवेलेंट आएगा और यहाँ पे एक इक्विवेलेंट आएगा आपके डायपोल मोमेंट का। Since they are opposite in direction वो न्यूट्रलाइज कर देते हैं एक दूसरे को, रादर यहाँ पे सब ऐसे जाएँगे। यहाँ पे फ्लोरीन की प्रेजेंस पे वी वर एक्सपेक्टिंग कि वहाँ पे डायपोल मोमेंट काफ़ी ज़्यादा होगा, बट है क्या? नहीं है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे डायरेक्शन ऑफ डायपोल मोमेंट जो है वो ऑपोजिंग टू ईच अदर है, वहाँ पे कैंसिल आउट कर जा रही है। तो डायपोल मोमेंट अगर आपको देखना है तो आपको क्या पता होनी चाहिए, आपको हाइब्रिडाइजेशन पता होना चाहिए, उसकी शेप ज्योमेट्री पता होनी चाहिए, लोन पेयर है कहाँ है, किस डायरेक्शन में, तब आप जाके उसके डायपोल मोमेंट्स कहाँ है और किस डायरेक्शन में है वो निकाल पाओगे, और finally you will be able to come to the dipole moment. ऐसे कैंसिल आउट कर रहे हैं, एग्जिस्ट कर रहे हैं, कैसे एग्जिस्ट कर रहे हैं, ये सब चीज़ें जो है आपको डायपोल मोमेंट से ही, अ, लाइक ऐसे स्ट्रक्चरल ज्योमेट्री के साथ आपको अपने बॉन्ड पोलैरिटी जो आपने थर्ड चैप्टर में पढ़ी होगी उसके, अ, हिसाब से आपको निकालनी पड़ेगी। ठीक है भाई, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर यहाँ तक क्या देख लिया, वेस्पर थ्योरी वगैरह देख लिया। चलो अब हम, अब मैं तुम लोगों को बताती हूँ molecular orbital theory. Molecular, molecular orbital theory में उनका फेवरेट क्वेश्चन आता है भाई, बॉन्ड ऑर्डर पूछ लेते हैं वो, किसकी बॉन्ड ऑर्डर क्या होगी, कैसे होगी। और एक चीज़ ध्यान में रखना, बॉन्ड ऑर्डर में अगर आपको आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज दिखे, अगर आपको आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज दिखती हैं तो उनकी बॉन्ड ऑर्डर क्या होगी, सेम होगी। सो, अगर आपको ऐसा कोई क्वेश्चन आता है कि वो उसमें पूछ रहा है कि आपकी, अ, किन में बॉन्ड सॉरी बॉन्ड इलेक्ट्रॉन नहीं, अ, किस में बॉन्ड ऑर्डर सेम होगी, तो आपको क्या करना है, just you just have to check कि उन सबके इलेक्ट्रॉन्स, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जिस भी मॉलिक्यूल में सेम होंगे उनकी जो, अ, वो होगी बॉन्ड ऑर्डर जो होगी वो भी सेम आएगी। अब आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जब आपको मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बनाने बोला जाता है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम में आपके पास दो केसेस आते हैं, 14 इलेक्ट्रॉन स्पीशीज या फिर 14 से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन स्पीशीज। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर ले लें तो 16 इलेक्ट्रॉन्स। तो उसमें ध्यान में रखना जब आप, अ, टू पी ऑर्बिटल्स के साथ डील कर रहे हो तो you have to go 1 2 2 1। जब आप टू पी इलेक्ट्रॉन्स को, अ, वो कर रहे हो तब आपके पास कैसा आएगा, यहाँ पे आएगा पहले आपका two p sigma two p Z, इसके बाद pi pi two p y two p x, और फिर आपके पास पाई स्टार और आपका sigma star accordingly. This is the arrangement of your frontier orbitals in the case where you have 16 electrons. Rather अगर आपके पास सिर्फ 14 इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये आपकी अरेंजमेंट होगी 2 1 2 1 और 1 2 2 1। ठीक है, इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखनी है। तो अगर मैं आपको एक ये तो हुआ कि आप सीधे सीधे से आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज, अगर आपको उसने आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज नहीं दिया और आपसे बॉन्ड ऑर्डर ही पूछ ली है तो आपको ये फॉर्मूला ध्यान में रखना पड़ेगा, half of N B minus N A is equals to my bond order. ठीक है, ये, ये सारी जो चीज़ें हैं वो आपके केमिकल बॉन्डिंग में से आपको पूछने के अच्छे खासे चांसेस हैं। इसमें ऐसा भी कर देगा कि आपको कोई ऑर्बिटल दे देगा यहाँ से और बोलेगा कि उसकी वो बताओ, नंबर ऑफ नोड्स बताओ। So that is something that you have to be vigilant about. Thermodynamics के बाद, सॉरी, केमिकल बॉन्डिंग के बाद हम बात करेंगे थर्मोडायनामिक्स की। थर्मोडायनामिक्स में हमारे पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं। सबसे पहले we start off with understanding system, boundary, what is the surrounding, ये सारी चीज़ें हम लोग जो है जनरली उसके बारे में बात करते हैं। उसके बाद हम लोगों, हम लोगों के पास जो इम्पोर्टेंट रिलेशनशिप्स आते हैं वो सब तो तुम लोगों को अभी तक याद हो ही गए होंगे। Delta U is equals to Q plus W, और वर्क डन जो होता है वो वर्क डन हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का हो सकता है, रिवर्सिबल, नॉन रिवर्सिबल। एक चीज़ जो ये, अ, लाइक, अ, कॉमनली पूछ लेता है, वो आपसे पूछता है इफ आई हैव, वो पूछता है वर्क डन क्या क्या होगा, work done, what will be the work done in different processes like isobaric, isochoric, adiabatic and isothermal. ठीक है, ये वाली जो, ये वाला एक क्वेश्चन है वो जो, वो काफ़ी आपको, अ, इसे पूछ लेता है, नॉर्मली आपके सवाल पूछ रहे। तो आपके पास आपके वाई एक्सिस पे क्या है और आपकी एक्स एक्सिस पे क्या है। तो जब आप के, अ, बात कर रहे हो, अ, वर्क डन की, आपको पता है work done is equals to negative integral of P dot D V. ठीक है, ये हमारा वर्क डन होता है। अब उसमें आपको पता है अगर मेरा डी वी जीरो, अ, अगर डी वी मेरा जीरो हो गया, अगर मेरा कोई चेंज ही नहीं हुआ तो वहाँ पे वर्क डन भी जीरो ही हो जाएगा, तो इसको हटा दो, बचे हुए और फ्री एक्सपेंशन, सॉरी। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा हमें पता है, अ, अ, सबसे ज़्यादा वर्क डन किस में होगा, सबसे ज़्यादा वर्क डन होगा हमारी आइसोबेरिक प्रोसेस में। अब फ्री एक्सपेंशन में, जब हम फ्री एक्सपेंशन के बारे में बात करते हैं, एक्सटर्नल प्रेशर जीरो होता है, तो फ्री एक्सपेंशन के केस में आपका जो वर्क डन आता है वो जीरो आता है, मतलब सबसे कम आता है। तो अगर आपसे बोला गया कि इनमें से फ्री एक्सपेंशन, आइसोथर्मल, एडियाबैटिक और आइसोबेरिक में आपको एक ऑर्डर बताने बोला गया कि कौन सी ऑर्डर होगी आपके, अ, इसकी, अ, वर्क डन की, तो आपको क्या बताना है, सबसे पहले होगा आइसोबेरिक, और हम ये कहाँ से निकालेंगे, हम ये निकालेंगे, सॉरी, आइसोबेरिक का ग्राफ ऐसे आता है, आइसोथर्मल का ग्राफ ऐसे आता है और एडियाबैटिक का ग्राफ ऐसे आता है। This is isothermal, this is adiabatic. ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखना, इस ग्राफ को अपने दिमाग में रखना कि अगर उसने वर्क डन पूछी है तो वर्क डन क्या होती है, वर्क डन होगा area under the graph of V versus V. Area under the graph में सबसे ज़्यादा एरिया किसके अंडर आ रहा है, आइसोबेरिक के अंडर आ रहा है, तो उस हिसाब से। और फ्री एक्सपेंशन में तो आपका एक्सटर्नल प्रेशर है ही नहीं, तो वो क्या हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा, तो वो सबसे कम होगा। उसके बाद आइसोबेरिक, फिर थर्मल और फिर एडियाबैटिक। तो ये वाली जो, अ, अ, प्रोसेस है या फिर ये जो चीज़ है थोड़ी ध्यान में रखना। उसके बाद क्या आ जाती है, उसके बाद आ जाती है हमारी हीट कैपेसिटी। हीट कैपेसिटी के साथ हमने, अ, हमारे महारिविजन में भी देखा हुआ है कि हमारी बहुत सारे रिलेशंस हैं, वो सब मैंने आपको पढ़ाई हुई हैं, आपको उनको ध्यान से देख के जाना है। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो आया था पिछले दिनों, was on this particular relation, delta H is equals to delta U plus delta N G R T. तो उस, इस केस में उन्होंने क्या किया था, उन्होंने आपको के सी दिया हुआ है, you are given K C, you are given K P, और आपको टेम्परेचर दिया है और आपको इंटरनल एनर्जी चेंज को पू-, हाँ, आपको डेल्टा एच भी दिया हुआ है और फाइनली उसने आपसे डेल्टा यू पूछा है। So what, how will you go about this question? तो उसमें what, uh, what was to be done was, आपको अगर के सी और के पी तो आपको एक रिलेशन ध्यान में रखना पड़ेगा, K P by K C is equals to del N G R T. K P by K C is equals to what, del N G R T. तो वहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, आपके पास डेल एन जी आ जाएगा, नहीं आ जाएगा? और जैसे ही आपके पास, अ, डेल एन जी आ गया, के पी बाई के सी करोगे डेल एन जी आ जाएगा, ठीक है। और हमारे इसमें रिक्वायरमेंट क्या थी, हमें डेल एन जी ही तो नहीं पता था, आर तो कांस्टेंट है, टेम्परेचर आपको गिवन है। तो बेसिकली आपको K P by K C is equals to del N G R T. हाँ, तो बेसिकली आपसे के पी बाई के सी यहाँ पे डेल एन जी पूछेगा और फिर आर टी निकालने बोलेगा। ये क्वेश्चन ऐसा था जहाँ पे उसने के पी बाई के सी, ये जो है आपकी इक्विलिब्रियम का सवाल है, आई मीन इक्विलिब्रियम में पढ़ते हो आप, और आपको ये वाला जो इक्वेशन है वो यहाँ से पूछ लिया उसने। सो, ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जहाँ पे आपको इक्विलिब्रियम और थर्मोडायनेमिक्स को मिक्स करके भी पूछा जा सकता है और ऐसे पूछा जाएगा। दूसरी चीज़ एक इंपॉर्टेंट है, C P minus C V is equals to R, और उसके बाद आपके मोनो एटॉमिक गैसेस की, डायटोमिक गैसेस की और जो पॉली एटॉमिक गैसेस की वो होती है C P by C V होती है, वो आपको कहीं ना कहीं ध्यान में रहेंगी, तो it will be very helpful for you and it is been covered in your Maha revision as well. वहाँ पर टेबल भी मैंने बनाया था, आप लोग उसको भी रेफर कर सकते हो। कमिंग टू इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है, जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे ऑलरेडी, अ, एक सवाल का एग्जाम्पल दे दिया था जहाँ पे K P by K C, K P by K C क्या है, equilibrium constants and how are they related to del N G R T. What is del N G, ये मत भूल जाना, A B, A of A plus B of B giving you C of C plus D of D. तो जब आप C plus D minus A plus B करोगे that will be your del N G. ठीक है, ये चीज़ को ध्यान में रखना इन केस ऑफ इक्विलिब्रियम। ठीक है, ये सारी हमारी बातें हो गई थर्मोडायनेमिक्स ही। थर्मोडायनेमिक्स विथ इक्विलिब्रियम कैसे पूछ सकता है वो। अब उसके अपार्ट फ्रॉम दैट इक्विलिब्रियम में जो आपकी आयनिक इक्विलिब्रियम होती है, आयनिक इक्विलिब्रियम कहीं ना कहीं आपकी थोड़ी इंपॉर्टेंट बन जाती है। आयनिक इक्विलिब्रियम में क्या पूछा जा सकता है आपको, डिफरेंट पीएचएस, अगेन मैंने उसकी आपको पूरी की पूरी वो दी गई है आपको PHS of different buffers, acidic salts, basic salts, ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी प्रोवाइडेड हैं। अपार्ट फ्रॉम इट इक्विलिब्रियम में आपको अल्फा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन जो है उसके अलग-अलग वो जो होते हैं वो आ, क्या कहते हैं फॉर्मूले जो हैं वो ध्यान में रखने हैं। साथ के साथ आपको आयनिक प्रोडक्ट्स, Ionic product of water. उस दिन लाइक एक सवाल भी हमने किया हुआ था जिसपे हमको 90 डिग्री सेल्सियस पे प्योर वाटर में एच थ्री ओ प्लस की कॉन्सेंट्रेशन दी हुई थी, न्यूट्रल प्योर वाटर में। तो हमको क्या करना था, हमको उन लाइक अगर मुझे उसने वहाँ पर वो पूछा था, उसकी आयनिक प्रोडक्ट करनी थी मुझे बेसिकली, यहाँ पे मुझे H plus to O H minus करनी थी, ये आपको ten to the power minus six दी हुई थी। तो आपको बेसिकली बस इन दोनों का आयनिक प्रोडक्ट करना था और आपका आंसर के एच आ जाता at 90 degree Celsius. So this was something that you had to do. ठीक है भाई, अब आई इक्विलिब्रियम में जो हमारा स्टार्ट ही है, हमारा इक्विलिब्रियम का स्टार्ट ही हमें हमसे यही कहता है कि जो इक्विलिब्रियम है इसका मतलब क्या होता है, reaction of forward reaction is equals to, sorry, the rate of forward reaction is equals to the rate of backward reaction. तो उस, उस दैट इज द बेसिस, और वहाँ पे आपकी ये जो स्टेटमेंट है वो आपकी फाउंडेशन को ले करती है इक्विलिब्रियम में। ठीक है, उसके बाद हम क्या बात करेंगे, उसके बाद हम बात करेंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। तो जब हम इलेवेंथ की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बात करते हैं ना, तो वहाँ पे बहुत ही बेसिक बेसिक से सवाल होते हैं, बट अगर आपको वो पता है, अगर आपके वहाँ के कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपके आगे की भी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपसे इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स का क्या मतलब है भाई? इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स मतलब inductive, resonance and hyperconjugation and resonance. अब उसमें there are certain types of groups जिनको आपको ध्यान में रखना है, जैसे कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स होते हैं। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स होते हैं आपके, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स होते हैं, इनकी भी लिस्ट प्रोवाइडेड है, बता भी दे रही हूँ। N O two, C N, N O two सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, सी एन उससे कम है। C double bond O, O H, acid, aldehyde, ketone, ये सारे जो ग्रुप्स होते हैं वो आपके इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स होते हैं। और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स क्या प्रमोट करते हैं? Acidity, promotes acidity. Electron donating groups कौन कौन से? C H three, O C H three, N H two, ये सब होते हैं आपके इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स। और ये सब क्या प्रमोट करते हैं? ये स-, ये प्रमोट करते हैं आपकी basicity. Not only this, there are two things that you need to remember in organic chemistry कि ये आपकी पोजीशन पे कौन से अटैच्ड है। अगर आप इसके बारे में बात करें, if you not talking about the uh, if you're not talking about the aliphatic molecules and you're talking about the aromatic molecules, it also एक चीज़ को ध्यान में रखना, अगर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स हैं और इलेक्ट्रॉन, ये चीज़ आपकी इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन में आपसे ये वाला कॉन्सेप्ट पूछ लेगा। अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो आपका जो डेल पॉजिटिव है वो रेजोनेंस स्ट्रक्चर में आपको पता पड़ेगा, यहाँ इन सारे पोजिशंस पे लाइक पॉजिटिव चार्ज आता है। तो अगर ऐसे केस में आपको वो बोल रहा है इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन करना है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का, तो आपको ध्यान में रखना कि आपको मेटा पोजीशन पे करना है। सिमिलरली अगर आपको यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप दिया होता तो वो ऑर्थो, ऑर्थो और पैरा पे होता, तो यहाँ पे वो मेटा के केस में होगा और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप पे electrophilic substitution on benzene ring in presence of electron withdrawing and electron donating group का मैंने आपको जिस्ट दिया है यहाँ पर, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे आपके रेजोनेंस के टाइम पे नेगेटिव चार्ज डेवलप होगा और वहाँ पे आपकी जो भी है नेगेटिव जो चार्जेस हैं वहाँ पे वो अटैच, सॉरी नेगेटिव चार्जेस पे आपका जो इलेक्ट्रोफाइल है वो अच्छी तरीके से अटैक कर सकता है। और यही आपका बेसिस बनाता है आपको अगर फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में या कहीं और पे आपको वो दे देगा कि हाँ ठीक है भाई ये आपका इलेक्ट्रोफाइल है और मैंने आपको इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप दिया है, तो फिर आप कहाँ पे करोगे उसकी ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे करोगे, जो ऑर्थो और पैरा, पैरा, पैरा पोजीशन पे आपकी उसकी आपको उसकी इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन करानी पड़ेगी, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट आ जाती है, जो आपके फ्लोरीन है, फ्लोरीन, फ्लोरीन क्लोरीन बेसिकली जो हैलोजन्स है, they are also ortho and para directing, they have a lone pair which can be shared with the ring. तो अगर आप इंडक्टिवली देखो तो they are electron, like electron withdrawing because of their high electronegativity, but अगर आप रेजोनेंस के बारे में बात करो तो रेजोनेंस के केस में they are activating and they donate their lone pairs into the ring and making them electronically rich. और अगर क्लोरीन के जगह पे अगर आपको वो करने बोला गया है, सब्सटीट्यूशन करने बोला गया है, तो क्लोरीन के सॉरी uh, मतलब क्लोरीन के प्रेजेंस में सब्सटीट्यूशन करने uh, बोला गया है, तो it will behave as an activating ring और आपको ऑर्थो और पैरा डायरेक्शन, ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे ही आपकी uh, जो वो करानी है इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन जो है वो आपने वहीं पर करानी है, ठीक है। ये चीज़ हो गई इलेक्ट्रॉन, ये यहाँ पे आ गया। अब उसके बाद ये रिएक्शन यहाँ पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन के साथ साथ न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन पे भी काम करेगी। हाँ, और न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन एक चीज़ ध्यान में रखना, जब आप न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन के बारे में बात कर रही हो बायोमोलिक्यूलर, तो वो आपके बल्कि कार्बन्स पे नहीं हो सकती, ना कि वो हो सकती आपके S P two hybridised carbon पे। तो ये दोनों अगर कार्बन दिखते हैं आपको तो आपके यहाँ पर आ, क्या कहते हैं S N two reaction mechanism नहीं होगी। अदरवाइज आपके पास अगर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन अदरवाइज करवानी हो तो आपके पास क्या चाहिए मुझे, अगर मेरे को न्यूक्लियोफिलिक, तो अगर मेरे पास न्यूक्लियोफाइल आ रहा है, न्यूक्लियोफाइल मतलब समवन और a species which love positive charges, nucleophilic substitution reaction में something which loves positive charges, अगर वो ऐसा आ रहा है तो मेरे कौन से जो ग्रुप्स होंगे वो प्रमोट करेंगे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन को। Nucleophilic substitutions, nucleophilic substitutions are promoted by electron withdrawing groups. उसी का एग्जाम्पल था जहाँ पे आपको Cl, इसमें अगर बोल दिया जाए कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करानी है तो यहाँ पे सबसे फास्ट होगी इसकी, ये होगा सबसे फर्स्ट, फिर होगी इसकी, फिर ये और फिर ये। रीजन बीइंग कि जो हमारा नाइट्रो ग्रुप है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, Cl जो है वो माइनस बन के जाएगा। बेसिकली क्या होगा, मेरा न्यूक्लियोफाइल सब्स्टिट्यूट हो रहा है, और अगर मेरा न्यूक्लियोफाइल सब्स्टिट्यूट हो रहा है तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के लिए मुझे electron withdrawing groups at para position चाहिए। पैरा पोजीशन का मैंने अभी अभी आपको एक्सप्लेन किया है कि मुझे पैरा पोजीशन पे ही वो क्यों चाहिए, ठीक है। तो ये तो ये ऐसी एसिडिटी, बेसिसिटी और इसके अलावा क्या पूछ लेगा आपसे, electrophilic substitution in presence of another group, ये सारी जो चीज़ें हैं ये आपको मिला के जो है वो जीओसी वन में पूछ लेगा, ठीक है। ये ये हो गई हमारी बात ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की भी। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के बाद हम आते हैं रिडॉक्स रिएक्शन पर। रिडॉक्स रिएक्शन में बच्चों का सबसे बड़ा यही होता है कि वो बैलेंस, जब आपको एक इक्वेशन दी हुई है उसका रिडक्शन हाफ होगा कुछ, उसका ऑक्सीडेशन हाफ होगा कुछ, तो लोगों को सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है मैम ये बैलेंस करने में, ये सब करने में। तो आप बैलेंस ना करो, आप ये वाली अगर इक्वेशन को यूज़ कर लोगे तो आपको सीधा सीधा जो ओवरऑल रिएक्शन की एन एफ है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हाफ से बिना मतलब आप ये वाला फॉर्मूला यूज़ करके आपको फाइनली एन जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। उसके पहले तो सबसे पहले हमको समझना होगा रिडक्शन क्या होता है, ऑक्सीडेशन क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट और ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये सारी जो चीज़ें हैं इनको ध्यान में रखना है। रिडक्शन का मतलब क्या होता है, रिडक्शन मतलब रिडक्शन का मतलब होता है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स एक्सेप्ट किए जाते हैं, एक्सेप्ट्स इलेक्ट्रॉन। ऑक्सीडेशन क्या करता है, डोनेट्स इलेक्ट्रॉन।
इसकी वजह से इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, इंक्रीज कर जाती है। रिडक्शन में ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीज कर जाती है। तो ये होता है हमारा रिडक्शन ऑक्सीडेशन। छोटी छोटी चीज़ें जब अगर आपको कोई कंपाउंड दे दिया गया और उसको अगर उसकी अगर आपको ऑक्सीडेशन स्टेट पूछी जा रही है तो आप क्या करोगे, उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट को फाइंड आउट करने के लिए आपके पास से सपोज एक मॉलिक्यूल दिया गया है, तो आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि अगर आपको एक, सॉरी, आपके एक रिएक्शन में एलिमेंटल फॉर्म में अगर आपको कोई कंपाउंड दिखता है, जैसे हो गया F two O two P four, ऐसे जो एलिमेंटल फॉर्म में अगर आपको अपना कोई वो दिखता है, कोई मॉलिक्यूल या कंपाउंड ऐसा है जो अपने एलिमेंटल फॉर्म में है, तो ध्यान में रखना कि उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आएगी, ज़ीरो। कुछ कॉमन चीज़ें, हैलोजन्स की हमेशा माइनस वन आती है जनरली अगर वो ऑक्सीजन के साथ ना हो, और ऑक्सीजन की हमेशा माइनस टू जाती है until unless what, until unless it has a peroxy linkage. Peroxy linkage में उसकी क्या जाती है, माइनस वन जाती है। और oxygen if it is attach to fluorine, fluorine being more negative than oxygen, तो फ्लोरीन नेगेटिव चार्ज पाएगा, ऑक्सीजन जो है वो उसके कंपैरिजन में पॉजिटिव चार्ज जो है वो पाएगा। ठीक है, उसके बाद ये सारी जो छोटी मोटी चीज़ें हैं एलिमेंटल फॉर्म में ज़ीरो, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का स्पेशल केस, ये सारी चीज़ जो है आपको वो ध्यान में रखनी है। ठीक है, और लाइक रिड्यू क्या कहते हैं, रिडॉक्स रिएक्शन में से ये ही, ये अगर आपको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना ठीक से आता है, अगर आपको ये सारी जो चीज़ें अगर करनी आती हैं, ये वाली आपको एन निकालना आता है, तो आई डोंट थिंक आपको रिडॉक्स रिएक्शन में एज सच कोई प्रॉब्लम होगी, क्योंकि रिडॉक्स रिएक्शन के सवाल इतने पूछे ही नहीं जाते हैं। वो पूछेगा तो आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में मिला के पूछ लेगा, वो पूछेगा तो आपको इसके साथ क्या कहते हैं मोल कॉन्सेप्ट के साथ मिला के पूछ लेगा। मोल कॉन्सेप्ट में कैसे पूछेगा, मोल कॉन्सेप्ट में आपको रिएक्शन दे देगा और बोलेगा कि आपकी नॉर्मेलिटी बताओ। अब नॉर्मेलिटी के लिए आपको एन फैक्टर चाहिए होगा, और उसके जैसे कि से सपोज आपके पास कोई उसने एक रिएक्शन दी है, ये वाली आ, मैंने डिस्कस भी की है, F E C L two, मतलब बेसिकली आपका प्लस टू से एफ ई जो है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में जाता है in presence of K two C R two O seven. ठीक है, तो हमारे पास क्या हो गया, हमारे पास दो रिएक्टेंट्स हो गए, reactant number one, reactant number two. अब उसमें उसने सोल्यूशन आपको दिया हुआ है K two C R two O seven का, और उसकी आपसे क्या पूछी है, नॉर्मेलिटी पूछ ली है। अब जब आप नॉर्मेलिटी आपके पास, ठीक है, यहाँ पे उसने ये जो लाइक सीधा सीधा सवाल था, वेट गिवन था, weight of K two C R T was given and normality was asked. अब नॉर्मेलिटी के लिए, नॉर्मेलिटी फाइंड आउट करने के लिए ही उसने F E C L two और F E C L three दिया था। सो बेसिकली आपको क्या करना था, आपको सीधा सीधा उसका एन फैक्टर निकालना था, फॉर्मूला मैंने बताया हुआ है, और आपकी जो भी मोलैरिटी आ रही थी उसको एन फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देना था, आपकी जो नॉर्मेलिटी है वो निकल आती। So these are the type of, types of questions that you should expect in redox reactions, अगर वो किसी के साथ ऐसे मिलके आ जाते हैं तो। ठीक है, अब हम आ जाते हैं हमारे, अ, सॉल्यूशंस पे। हम बारहवीं वाला, अ, चैप्टर हमारा जो सेकेंड हाफ है वो शुरू करते हैं। हम सॉल्यूशंस पे आते हैं। तो सॉल्यूशंस में सबसे पहली चीज़ हमें अगर, अ, like exam point of view से मुझे डिस्कस करनी होगी तो सबसे पहले तो हमारा आएगा हेनरीज लॉ। हेनरीज लॉ क्या होगा? Partial pressure is equals to K H into X. Direct सवाल देने के चांसेस बहुत कम, क्योंकि उसके पास आपके, अ, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज भी हैं जिसपे वो सवाल आपके पूछेगा। उसके बाद आपके हेनरीज लॉ के बाद आता है आपका राउल्ट्स लॉ और डेविएशंस। राउल्ट्स लॉ के according P total is equals to P one naught plus P two naught minus P one naught into X two. ठीक है, यहाँ पे आपके क्या दिए हुए हैं इसमें, अ, पी वन नॉट दिया हुआ है, पी टू नॉट दिया हुआ है, आपसे पी टोटल पूछ लेगा, पी टोटल दिया हुआ है, इनमें से एक क्या करेगा, एक चीज़ को हटा देगा और बाकी सारी चीज़ें आपसे पूछ लेगा। तो यहाँ पे हो गया हमारा हेनरीज लॉ, यहाँ पे हो गया हमारा राउल्ट्स लॉ। अब राउल्ट्स लॉ के साथ ही कुछ चीज़ें आती हैं। राउल्ट्स लॉ के साथ आता है आइडियल बिहेवियर। तो राउल्ट्स लॉ के अकॉर्डिंग जो, अ, हमारी वो होती है, क्या कहते हैं, गैसेस जो होती है वो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करती है थ्रू आउट द कॉन्सेंट्रेशन का रेंज, उनको हम कहते हैं आइडियल गैसेस। उनका लीनियर ग्राफ है हमारा जो वो, अ, हम लोग जब बनाते हैं मोल फ्रैक्शन और इसके इसमें मोल फ्रैक्शन और, अ, प्रेशर के बीच का जो हमारा लीनियर ग्राफ आता है, that linearity never breaks in case of Raoult's law. मतलब, अ, आइडियल गैसेस जो होती हैं वो over the range, complete range के ऊपर आपकी जो लीनियरिटी है उसको नहीं, अ, डेविएट नहीं करती है, मतलब राउल्ट्स लॉ को पूरी तरीके से फॉलो करती हैं। अब यहाँ पे राउल्ट्स लॉ को फॉलो करने के साथ साथ फिर हमारी जो रियल गैसेस हैं वो राउल्ट्स लॉ को इतने अच्छे से फॉलो नहीं करती। मीनिंग क्या है इसका? पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन। पॉजिटिव और नेगेटिव डेविएशन में आपके पास दो टाइप्स के, अ, अजियोट्रोप्स आ जाते हैं। दो दो टाइप के अजियोट्रोप्स कौन-कौन से हैं वो? एक होता है मिनिमम बॉइलिंग और एक होता है मैक्सिमम बॉइलिंग। तो जब आपका मिनिमम बॉइलिंग अजियोट्रोप होता है वो कुछ ऐसा सा ग्राफ, जो फाइनल ग्राफ ऐसा आता है आपका, उसको ऐसे डेविएट करता है नीचे, विच मीन्स कि जो एक्सपेक्टेड वेपर प्रेशर है वो नहीं आ रहा। उसका मतलब क्या है आपका, अगर आपका एक्सपेक्टेड वेपर प्रेशर नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा बॉईल करना पड़ेगा। तो आपका नेगेटिव डेविएशन जो है it gives you maximum boiling azeotrope, high, जिसमें आपका बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो हाई आता है। तो basically negative deviation gives you maximum boiling azeotrope.
अब मैक्सिमम बॉइलिंग, अब इस पर एक सवाल आया भी था, उसने आपको कुछ कंपाउंड्स दिए हुए थे और उसमें पूछा था कि कौन सा मिनिमम बॉइलिंग बनाएगा और कौन सा मैक्सिमम बॉइलिंग बनाएगा। अब आपको पता है जो हमारे नेगेटिव डेविएशन जो दिखाते हैं, नेगेटिव डेविएशन में A B interaction is stronger than that of A A. तो आपको ऐसा देखना था कि किन कंपाउंड्स के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग पॉसिबल है। अगर आपके मॉलिक्यूल के जो ए और बी मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग अगर पॉसिबल हो पा रही थी तो वो हमें नेगेटिव डेविएशन दिखाता और वहाँ पे हमारा मैक्सिमम बॉइलिंग अजियोट्रोप जो है वो फॉर्म करता। वहीं पे मिनिमम बॉइलिंग अजियोट्रोप में क्या होता है, कम टेम्परेचर पे ही हमारा जो सोल्यूशन है वो बॉईल करने लगता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि हमारे जो ए ए इंटरैक्शन है they are stronger than that of A B interaction. So the molecule prefers to live with itself rather than some other molecule named B. तो इस यहाँ पे आपका क्या आएगा, यहाँ पे आपका आएगा positive deviation and minimum boiling azeotrope. ये चीज़ हो गई, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ पे। जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ये चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ होती है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ का मतलब ही ये है कि हमारे मास पे डिपेंडेंट होनी चाहिए, नंबर ऑफ मोल्स पे डिपेंडेंट होनी चाहिए हमारी जो प्रॉपर्टी है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे you are putting a non volatile solute in a solvent. तो उस केस में क्या होगा, आपका जो ये सरफेस है जहाँ से आपके मॉलिक्यूल्स एस्केप कर रहे थे, अब वहाँ पे कुछ नॉन वॉलेटाइल पार्टिकल्स आ गए, तो आपकी क्या हो गई, जो सरफेस एरिया है जहाँ से मॉलिक्यूल्स एस्केप आउट कर रहे थे वो हो गए हैं कम। अब अगर वो कम हो जाते हैं तो हमारी दिक्कत बढ़ जाती है इन मॉलिक्यूल्स के लिए, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स के लिए जो एस्केप आउट करना चाहते थे। तो इस केस में क्या ऑब्जर्व होता है, relative lowering of vapour pressure. Relative lowering of vapour pressure आप तब देखेंगे जब आपके पास सॉल्वेंट हो और आपके पास नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट हो, ठीक है। तो वेपर प्रेशर डिक्रीज होगा। अब कितना डिक्रीज होगा, कितना आपने डाला हुआ है, तो उसके लिए आपकी ये वाली फॉर्मूला आती है, relative lowering of vapour pressure. तो रिलेटिव का मतलब जो इनिशियली एक्सपेक्टेड था upon sorry difference in the initially जो एक्सेप्टेड एक्सपेक्टेड था उसका माइनस जो अभी आ रहा है वो डिवाइडेड बाय द इनिशियल. तो वो हमारा uh, जो फॉर्मूला है हमें क्या देगा, हमें देगा वो relative lowering of vapour pressure from whatever it was expected. यहाँ पे हम क्या लेंगे, हमारा सॉल्यूट का वो लेंगे, basically it comes out to be N one by N two, ठीक है। हमारा जो है वो N one by N two आ जाता है फाइनली। और उसको हम अगर लाइक नंबर ऑफ मोल्स की जगह अगर हम उसको मॉलिक्यूलर वेट में और सॉरी मॉलिक्यूलर मास में और गिवन मास में अगर uh, वो टैबलेट करना चाहते हैं या फिर फॉर्मुलेट करना चाहते हैं, तब हमारे पास डब्ल्यू टू और डब्ल्यू वन जो है वो आ जाता है, ठीक है भाई। इसमें तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी दिक्कत होनी चाहिए, ठीक है।
Oh sorry, N two by N one, so sorry, हाँ, N two by N one आता है, जिसको हम इस तरीके से फॉर्मुलेट करते हैं। ठीक है, यहाँ पे हो गई हमारी relative lowering of vapour pressure. इस पे लाइक सवाल इतने देखे नहीं है मैंने, आते हैं but, uh, like just in case. All right, उसके बाद आता है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। फिर से वही बात है, हमने वहाँ पे डाला है तो वेपर प्रेशर जो हो गया वो, अच्छा बॉइलिंग पॉइंट का मतलब क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट हम तब बोलते हैं जब हमारा वेपर प्रेशर जो लिक्विड के ऊपर का जो वेपर प्रेशर है it becomes equal to one A T M. अब यहाँ पे आपने क्या किया, यहाँ पे आपने आपकी वो जो सरफेस उसको ब्लॉक कर दी, उसकी वजह से आपका वेपर प्रेशर जो है हमने देखा है relative lowering of vapour pressure, तो हमारा जो वेपर प्रेशर वो डिक्रीज हो गया है, तो हमें ज़्यादा बॉईल करना पड़ेगा, ज़्यादा हीट करना पड़ेगा, तब जाके हमारी वन ए टी एम की जो बार है वो रीच करेगी। तो उसके लिए, अ, like elevation in boiling point ज़्यादा, अ, लाइक, अ, टेम्परेचर पे बॉईल करना पड़ता है। अब उसको मैथमेटिकली कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो ये आपका, ये तो कांस्टेंट है आपका, और उसके बाद delta T B which is the difference in the initial and the, uh, like now, uh, initial and the final, uh, boiling points, ये आपका एक कांस्टेंट होता है, वो जनरली आपको गिवन होगा, और ये होती है आपकी मोलालिटी। ये वाला जो टर्म है के बी इंटू एम भी लिख सकते हो आप, but M is nothing but the molality here. Molality में यहाँ पे आप जो वेट्स होंगे उनको ग्राम्स में डालेंगे क्योंकि आपने थाउजेंड से उसको मल्टीप्लाई ऑलरेडी कर रखा है। So this is elevation in boiling point. Similarly we have depression in freezing point also. Depression in freezing point same cheese, delta T F पहले कितना था अब कितना है, is equals to K F into thousand into W two by M two into W one. तो ये यहाँ हमारा क्या आ जाएगा रिलेटिव, वो वा-, वापस है delta T F is equals to K F into M, where M is your molality. ठीक है भाई, बढ़िया बात है। और हमारी जो लास्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती है, हमारी जो लास्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी आती है वो होती है हमारी osmotic pressure. Osmotic pressure pi is equals to C R T, where C is nothing but the concentration of your solute, solute basically in your solvent. ठीक है, और उसको अगर आर देखा जाए, आर कुछ नहीं है, आर हमारी यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, temperature T, volume basically V, concentration के लिए बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, आपका नंबर ऑफ मोल्स आ जाएगा यहाँ पे और, अ, डिवाइडेड बाय we, तो कॉन्सेंट्रेशन निकल आएगी। तो ये सारी जो चीज़ें हैं आपको सॉल्यूशंस चैप्टर, अ, चैप्टर में से पूछने की पॉसिबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी है। आ, आ जाते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री पे। न्यूमेरिकल बेस्ड, अ, प्रॉब्लम्स आ, आ, आते हैं इस पे जनरली।
अभी ट्रेंड तो लास्ट ईयर तो ऐसा हुआ था कि एक भी न्यूमेरिकल नहीं आया था, तो लाइक इस इस साल हो सकता है कि इस साल न्यूमेरिकल्स दे दिए जाएँ, ठीक है। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जो है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम पढ़ते हैं that is the Nernst equation. That Nernst equation जो है यहाँ पे एन एफ अगेन, और एन एफ के लिए जो मैंने रेडॉक्स रिएक्शन में जो फॉर्मूला बताया था आपको, वो यहाँ पे भी एन एफ फाइंड आप कर सकते हो। रिडक्शन हाफ ऑक्सीडेशन हाफ को ओवरऑल सेल के लिए एन एफ निकालने के लिए वो the same formula can be used here as well. So E cell, Nernst equation says that E cell is equals to E naught. E naught का मतलब क्या होता है? E naught of cell मतलब the electrode potential at standard conditions is like E cell is equals to E naught minus R T by N F into L N Q. L N Q, अब हमारे जो सेल्स होते हैं उसमें क्या होगा, हमारा एक ऑक्सीडाइजिंग स्पीशीज होगा और उसकी उसमें एक रिड्यूसिंग स्पीशीज होगा। तो उसके जो लाइक कटायन एनायंस जो भी हो, सॉरी not cations anions but जो आयंस होंगे उनकी जो रेशो, जैसे ए ए बी बी और सी डी, बेसिकली ये हमारा स्टैंडर्ड रिएक्शन है नहीं है, तो आपके क्यू में क्या आएगा, C to the power, sorry C to the power C और ए। तो ये आपका क्यू को अगर आपको एक्सटेंड करना है या फिर वो बड़ा करना है तो आप ऐसे फाइंड आउट कर सकते हो। अब इसमें से आपको बोलेगा क्या निकालने के लिए, यहाँ पे आपको क्या बोल सकते हैं, आपका डेल्टा जी निकालने के लिए। तो डेल्टा जी निकालने के लिए आप कौन से फॉर्मूले यूज़ कर सकते हैं गिब्स फ्री एनर्जी के लिए? गिब्स फ्री एनर्जी को यूज़ करने के लिए आप क्या करोगे, delta G is equals to minus R T L N Q and delta G is equals to minus N F E. ठीक है, तो यहाँ पे हो गया हमारा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का बेसिक इंट्रोडक्शन। अब वो इलेक्ट्रोलिटिक सेल, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, ये सब तो चीज़ें आपको ऑलरेडी पता है ही। ठीक है, उसके बाद आते हैं फैराडेज लॉ। फैराडेज लॉ, जब आप अपने इलेक्ट्रोड्स के थ्रू जब करंट पास करते हैं तो क्या होता है। ठीक है, यहाँ पे इक्विवेलेंट वेट यहाँ गलत लिख दिया मैंने, सॉरी। ऑलराइट, तो यहाँ पे क्या होगा, W is directly proportional to Q, meaning आप जितना ज़्यादा करंट किसी आपके जो इलेक्ट्रोड्स उसमें जितना ज़्यादा करंट आप पास करते जाओगे उतना ही ज़्यादा आपका जो वेट है वो वहाँ पे डिपॉजिट होता जाएगा या तो लिबरेट होगा। एक पे डिपॉजिट होगा तो उसी से लिबरेट होगा। तो it is the the weight which is being deposited और being liberated is directly proportional to the Q. और वही वही वेट जो है it is directly proportional to E as well, but W by E जो वेट होता है उसका रेशो अगर ई के साथ लिया जाए तो it comes a constant and that constant is nothing but the Faraday's constant.
which comes out to be 965। ठीक है, यहाँ पे वही हमारे फैराडेज लॉ। अब फैराडेज लॉ के बाद क्या होता है, हम लोग बात करते हैं जब हम सेल में कंडक्टेंस, रेजिस्टेंस, इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं, तो आपको पता है resistance is equals to rho L by A. Resistance R is equals to rho, which is resistivity, L is the distance between the electrodes, sorry, and A is the area. So basically R is equals to rho L by A. अब इसी का अगर मैं इन्वर्स कर दूं, वन बाय आर अगर लूँ तो उसको one by R is nothing but conductance, one by R is nothing but G which is called as the conductance. ठीक है, और आपका जो के है यहाँ पे, इसका मतलब क्या होता है, कप्पा होता है। Kappa is nothing but G into G star. Now what is G? G तो वन बाय आर है और जी स्टार जो होता है, G star is your cell constant. G यहाँ पे मैं लिख के बता दूँ, हाँ, one by R is equals to G and G star is nothing but your, it is the ratio of L by A. This is called as the cell constant. और उनके बीच का रिलेशन क्या है कि kappa is equals to G into G star, conductance into cell constant जो होता है वो आपका कप्पा आपको दे देता है। अब ऐसे ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं जहाँ पे आपको क्या बोलते हैं कि एक, एक कोई कंपाउंड दे देगा आपको और आपको उसके इंडिविजुअल कटायन और अनायन की कंडक्टिविटी दे देगा एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन, और आपसे क्या पूछेगा, इसकी बताओ। तो आपने सीधा सीधा ये फॉर्मूला यूज़ करना है और ऑब्वियसली उसके बाद भी आपको इस, अ, लाइक डेल्टा इन्फिनिटी इक्विवेलेंट को कहीं ना कहीं यूज़ करना पड़ेगा, but the first step is to find कि, अ, हमारा, अ, लाइक जो, अ, इक्विवेलेंट कंडक्टेंस है वो कैसे आ रहा है, कहाँ से आ रहा है। तो वो बेसिकली आपके कटायन और अनायन के से सपोज आपका एक बीकर लिया मैंने, अब मैंने आपको यहाँ पे, अ, से सपोज, अ, C H three C O H डाला तो आपके पास अनायन भी बनेगा, आपके पास कटायन भी बनेगा। तो जो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी आएगी एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन वो, अ, आपकी आएगी कटायन की भी और अनायन की भी ऐड करने के बाद। अब कटायन और अनायन जो है उनको हमको इ-, अ, इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे देखना पड़ता है। अब इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे इसलिए देखते हैं कि अगर इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे नहीं देखा अगर इनफाइनाइट डिल्यूशन पे अगर नहीं देखा तो क्या होगा कि देयर इज़ अ चांस कि आपकी नेगेटिव पॉजिटिव में आयंस में अट्रैक्शन हो, नेगेटिव नेगेटिव में रिपल्शन हो, तो, अ, जो हमको ऐसे क्रूड कंडक्टिव, कंडक्टिविटी मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिलेगी जो हमें चाहिए है। तो ऐसी चीज़ों के लिए क्या करना होता है, आपको इनफाइनाइट डिल्यूशन पे ये सारी चीज़ें देखनी होती है। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं केमिकल काइनेटिक्स पे। केमिकल काइनेटिक्स में सबसे पहले ही चीज़ क्या आती है हमारे पास, आती है रेट्स लॉ। रेट लॉ को अगर हम मेरे को डिफरेंशियल रेट लॉ ऐसे अगर, अ, एक्सप्रेस कर रही हैं तो मैं ऐसे करती हूँ, where K is my rate constant, K is nothing but the rate constant, N B R जो भी हमारा रिएक्शन हो रहा है उसके कंपोनेंट्स हैं वो रेज टू द पावर। अब ये चीज़ ध्यान में रखनी है, यहाँ पे जो ये पावर है it is not, not necessarily हो भी सकते हैं, not necessarily the stoichiometric coefficient of the balanced chemical equation, not the stoichiometric coefficient of the balanced chemical. ठीक है, अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें हाईलाइट करने वाली बात क्यों थी, क्योंकि यहाँ से वो बहुत ज-, जनरली आपको ये पूछ लेगा, ऑर्डर पूछ लेगा। एक चीज़ को ध्यान में रखना, order can have fractional values as well. Order is something, order का लाइक अगर इस इक्वेशन से मुझे ऑर्डर निकालना है तो मैं क्या बोलूँगी, अगर मुझे रेट लॉ से ऑर्डर निकालना है so it is the sum of the exponents when the reaction is expressed in the form of rate law.
बड़ा हुआ है ना, तो उसका पढ़ा लिखा है, तो बहुत पीछे लगी है, फ्री में उसका काम बस इंटर्नशिप, लेकिन उसका अच्छा सा काम है।
The reaction is,
नहीं है, फ्री में है। तो मैं जब एक एक बार देखी, मैंने एक बार चंद्रलेखा को दिखाया था, बोली थी कि लाइक इसको कुछ कर सकते
ठीक है, ये एक चीज़ हुई। अब ये जो है ये इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ है। पहली प्रॉपर्टी की ये है, जो होता है वो एक्सपेरिमेंटली डिटरमिन होता है,
तो काम नहीं पता है, तो ये ये कल भी
एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड।
लाइक इसका बोलता हूँ, उसके भाई का कॉन्टैक्ट है।
दूसरी चीज़, it can take a fractional value, can
ऐसा नहीं होता लेकिन
take a fractional value. ठीक है, वहीं पे मोलिक्यूलैरिटी जो है, molecularity it can not take a fractional value.
ये सारी जो चीज़ें हैं फैक्ट बेस्ड है, क्योंकि इन पे फैक्ट बेस्ड सवाल भी आते हैं। ये वाला ऐसा चैप्टर है जिसमें स्कोप है कि आपको ये वाली चीज़ें भी पूछो और न्यूमेरिकल भी पूछे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। हाँ, तो अब हमने देख ली कि हमारी ऑर्डर क्या होती है, वो जो होती है वो होती है सम ऑफ द एक्सपोनेंट्स। अब उन ऑर्डर्स के ऑर्डर के बेसिस पे हमने देखा कि हमारे लाइक ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन जो होती है वो हमारे कॉन्सेंट्रेशन के बिल्कुल इंडिपेंडेंट होती है, जो चीज़ हम आगे अभी डिस्कस भी करेंगे। बट जो अभी मैं बताना चाहती हूँ वो ये है, जो हमारी यूनिट्स हैं वो लोग डायरेक्ट डायरेक्ट यूनिट्स पूछ लेते हैं आपके रेट कॉन्स्टेंट के। लाइक तो जो जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन का unit for rate constant, unit for rate constant, rate of sorry unit of rate constant पूछ लेगा क्या है। जीरो ऑर्डर रिएक्शन अगर जो है, zero order reaction mole per litre per second, तो देखो रेट है तो सेकंड इनवर्स तो सभी में आना है, सॉरी जो रेट है अगर क्योंकि तो वहां से वो सेकंड इनवर्स तो सभी में आना है, ये चीज़ ध्यान में रखना। मोल पर लीटर, रेट कांस्टेंट क्या है, मोल पर लीटर, यहाँ पे सिर्फ सेकंड इनवर्स है और यहाँ पे लीटर पर मोल सेकंड। ठीक है, वहाँ पे मोल पर लीटर था, यहाँ पे लीटर मोल पर लीटर पर मोल पर सेकंड है। ठीक है, ये हो गई, ये ये तो लाइक चीज़ ध्यान में रखना। अगर आपको रेट कांस्टेंट वो सब अगर आप लिखोगे उसको बराबर इक्वेशन में तो और फिर के की वो फाइंड करने जाओगे तो भी यही आंसर आएंगे, but it's good that you should remember और नो, पहले से ही आपका टाइम बचेगा। ठीक है भाई, आगे आते हैं integrated like zero order reaction और इंटीग्रेटेड फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन पे। इनको अगर मैं लिखूं तो this is like this is how I will express it. R naught minus K T is equals to K T is equals to R naught minus R. तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, यहाँ पे हमारा जो टी एफ है it is inversely proportional to K and directly proportional to the concentration of reaction. Half life of my zero order reaction is directly proportional to the initial concentration of the reactant, which is not the case here. यहाँ पे आपका जो टी हाफ है वो आपके initial concentration of your compound reactant whatever it is, it is independent of it. ठीक है, दूसरी चीज़ हम देखते हैं इनके ग्राफ्स। ग्राफ वो तो डायरेक्ट डायरेक्ट दे के पूछ लेगा। यहाँ पे इस रिएक्शन को अगर मैं y is equals to m x plus c से कंपेयर करती हूँ तो मेरा वहाँ पे स्लोप जो आता है वो मेरा स्लोप क्या आएगा, my negative slope will be equal to k, whereas my y axis is for uh, like is uh, like corresponding to the uh, uh, concentration of the reactants and the uh, x axis is corresponding to the time. Similarly यहाँ पे मेरे पास दो ग्राफ्स हैं, एक का नेगेटिव स्लोप है, एक का पॉजिटिव स्लोप है। यहाँ नेगेटिव स्लोप वाला अगर आप देखो It is, uh, like just the L N R, सिर्फ L N R versus time का अगर होगा तो नेगेटिव स्लोप के साथ आपका, uh, जो रेट कांस्टेंट है it will go into the slope का वैल्यू। बट वहीं पे अगर आप लॉग ले लेते हो, log of R naught by R अगर लेते हो तो it comes out to be a straight line with the slope of K by two point three zero three. तो ये वही हमारी केमिकल काइनेटिक्स में रेट लॉज और, अ, रेट कांस्टेंट की बात। उसके बाद हमारा आता है dependence of rate constant on the temperature. Dependence of rate constant on the temperature के लिए हमारे पास है Arrhenius equation. Arrhenius equation is nothing but K is equals to A into E to the power minus E A by R T. अब हम जब उसका लॉन ले लेते हैं, नेचुरल लॉग लेंगे, तब हमारे पास ये वाली इक्वेशन आती है which can be represented this way. आपसे यहाँ पे कैसे क्वेश्चन पूछ लेगा, यहाँ पे आपको क्या दे देगा, आपको दो डिफरेंट, uh, टी दे देगा, दो डिफरेंट के वन के टू दे देगा, टी वन टी टू दे देगा। साथ की एक्टिवेशन एनर्जी पूछ सकता है, एक्टिवेशन एनर्जी डिफरेंस या फिर ऐसा कुछ जो भी क्वेश्चन है वो यहाँ से अरेनियस इक्वेशन से बना सकता है। ठीक है, केमिकल काइनेटिक्स हो गया। अभी हम आते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के ऊपर। अब हम बात करेंगे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के बारे में। सो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स क्या बोलते हैं भाई, कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स बनाते हैं। सो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में क्या होता है कि आपका जो डोनर होता है वो अपने लोन पेयर्स को आपके एम्प्टी, लाइक किसी एक्सेप्टर के एम्प्टी डी ऑर्बिटल्स में डालता है और वहाँ पे आपका बॉन्ड की जो फॉर्मेशन होती है दैट टेक्स प्लेस। अब यहाँ पे एक चीज़ वो बहुत ही लाइक, uh, फ्रिक्वेंटली पूछते हैं, that is the like, uh, formation of a coloured compound. तो उसके चीज़ में आपको सबसे पहले कुछ बेसिक्स मैं बता देती हूँ। आपके डी ऑर्बिटल्स भरते हैं तो आपका जो D one, D two, D three configuration जो है, D one, D two, D three configuration और D eight, D nine and D ten, ये वाले जो हैं इन पे लिगैंड का कुछ फर्क नहीं पड़ता। इन केसेस में लिगैंड पे लिगैंड, लिगैंड का इतना फर्क जो है आपके केस में नहीं पड़ेगा। It is only when octahedral complexes की बात कर रही हूँ। ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में जो आपके D four to D seven है, अब क्या होगा, एक दो तीन चार, सॉरी, अगर ऐसा वाला केस हुआ, अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगैंड आ जाती है, अगर स्ट्रॉन्ग, ये, ये कैसा हुआ है, हाँ अब ये ध्यान में रखना, बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं। Strong field ligand, strong field ligand जो है gives rise to low spin complexes.
ये कंफ्यूजन मेरी भी थी और बहुत टाइम तक रहती है। स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगैंड जो है वो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स, आप सब सब सही समझोगे, बट यही अगर गड़बड़ गड़बड़ कर दी लो स्पिन हाई स्पिन में वो स्ट्रॉन्ग फील्ड होगा या वीक फील्ड होगा, तो ये चीज़ को आपने ध्यान रखना है, ध्यान से ध्यान में रख के चीज़ करनी। तो ये कैसा कॉम्प्लेक्स हुआ, ये हुआ हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स। और हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स किसके साथ बनेगा, वीक फील्ड लिगैंड के साथ। अगर ये और ये वाले केसेस हैं और फिर लाइक ये और ये पहले केसेस फिर आपको देंगे क्यों, अगर दिमाग नहीं लगवाना है तो। एनीवेज, तो ये वाली कंडीशन होती है। और आपके अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगैंड होगी तो यहाँ पर पेयरिंग हो जाएगी, नहीं तो आपकी हाई स्पिन अगर पेयरिंग नहीं होती है तो आपके हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस जो है वो फॉर्म हो जाएंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ गौर करना, अब वो यहाँ पे आपसे क्या पूछ लेता है, आपसे पूछेगा configuration of T two G N E G. हाँ, अब ये चीज़ ध्यान में रखना, बच्चे बार बार भूल जाते हैं। अगर आपके ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है उसकी कॉन्फ़िगरेशन ऐसी जाएगी, जो लोअर वाले होंगे टी टू जी होंगे, हायर वाले जो होंगे वो ई जी होंगे, बट टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में this will be it. E G वाला जो है, ई जी वाले जो ऑर्बिटल्स होंगे वो लोअर एनर्जी पे होंगे, टी टू जी वाले जो होंगे वो हायर एनर्जी पे होंगे। It is because of the direction in which the ligands are incoming. तो इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। अभी अगर मैं पहले ऑक्टाहेड्रल से अगर समझाऊं, क्योंकि जनरली वही आते हैं आपके सवाल में, तो आ, मैं क्या बता रही, हाँ वो आपसे क्या पूछेगा, electronic configuration in T two G and E G. पहले टाइप का सवाल है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब मेरे पास से सपोज अगर डी सिक्स उसने दिया हुआ है, डी सिक्स क्या होगा, एफ ई प्लस टू कर दो, आपका डी सिक्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा। अब डी सिक्स को मैं दो तरीके से अरेंज कर सकती हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः, या मैं उसको, तो आपको ध्यान में रखना, वो कभी कभी आपको सीधे सीधे नहीं बोलेगा स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगैंड है, कहेगा लो लो स्पिन कॉम्प्लेक्स बन रहा है। तो ध्यान में रखना, अगर लो स्पिन कॉम्प्लेक्स मर रहा है, बन रहा है मतलब आपकी पेयरिंग होगी। पेयरिंग किसके प्रेजेंस में होती है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगैंड के केस में होती है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना कि अगर आपको F E H two O दिया हुआ है, H two is a weak field field weak field ligand, तो ये करना है, ये मत करके आ जाना एफ ई मैम तो ये तो प्लस सिक्स था, सॉरी प्लस टू था, छः की थी तो हमने तो ये बना दिया, लिगैंड तो देखो वीक फील्ड लिगैंड है, तो फिर पेयरिंग कैसे होगी, तो इस चीज़ का ध्यान में रखना है। अच्छा, अब वीक फील्ड लिगैंड के केस में भी कभी कभी पेयरिंग हो सकती है। वो केस क्या है, weak field ligand, if you have the metal belonging to, if you have your metal belonging to the 5D और द 4D series, फोर डी और फाइव डी सीरीज में अगर आपके ये जो इलेक्ट्रॉन्स अगर प्रेजेंट हैं तो वहाँ पे पेयरिंग हो जाएगी। वीक फील्ड लिगैंड के केस में भी वीक फील्ड लिगैंड है और आपके पास फोर डी या फाइव डी सीरीज का आपके पास प्रेजेंट है मॉलिक्यूल, सॉरी मेटल, तो आपके में, आप में वहाँ पेयरिंग हो जाएगी। तो होता क्या है कि वहाँ पे बहुत ही डिफ्यूज्ड ऑर्बिटल्स होते हैं और आपकी जो लिगैंड, जो वीक फील्ड वाली लिगैंड में भी उतनी एनर्जी होती है कि वो उसको पेयर करवा दे। तो ये ध्यान में रखना, अगर आपके पास फोर डी और फाइव डी सीरीज है और वीक फील्ड लिगैंड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड में तो होती ही होती है, वीक फील्ड में भी वहाँ पे लो स्पिन कॉम्प्लेक्सेस बनते हैं, ठीक है। हाँ, तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछेगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाने बोल देगा। दूसरी चीज़ बोलेगा कि आपके कलर्ड कॉम्प्लेक्सेस बन सकते हैं क्या, क्या यहाँ पे कलर्ड कॉम्प्लेक्स फॉर्म होने की पॉसिबिलिटी है। अब कलर्ड कॉम्प्लेक्स फॉर्म होने के लिए मुझे क्या चाहिए, या तो, अ, like metal to ligand transfer, या फिर आप, अ, आपसे जो जनरली पूछा जाता है that is D D transition. अब डी डी ट्रांजिशन का मतलब क्या है भाई, अगर मेरे पास ऐसी कोई कंडीशन है तो क्या होता है, यहाँ पे एनर्जी डिफरेंस है। इफ मेरा जो ये वाला जो कॉम्प्लेक्स है उसको मैंने किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से इरेडिएट किया तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि जो मेरा इलेक्ट्रॉन है it will gain some energy और it will, uh, like energy gain करने के बाद क्या करेगा, higher energy, uh, higher energy state में चला जाएगा। और अगर ऐसा होता है तो after some time it will lose its energy, come back to its original position, and while this loss of energy is taking place, it is taking place in the form of an electromagnetic radiation. This is the electromagnetic radiation that you see. तो यहाँ पे जहाँ पे भी डी डी ट्रांजिशन होने की पॉसिबिलिटी आपको दिखती है, वहाँ पे आपके चार्ज कॉम्प्लेक्सेस फॉर्म होने की पॉसिबिलिटी रहती है। अब वो क्या करेगा, ए चार्ज कॉम्प्लेक्सेस के साथ साथ वो आपको पूछेगा कि what is the colour of the complex form. तो एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, जो एनर्जी होती है is inversely proportional to lambda, ठीक है। E is equals to H C by lambda, H C is a constant, inverse relation आ गया नहीं आ गया? तो जितनी ज़्यादा एनर्जी डिफरेंस होगी आपके, लाइक डी और लाइक टी टू जी और ई जी में जितनी ज़्यादा एनर्जी डिफरेंस होगी उतना ही बड़ी ला-, उतनी ही बड़ी, अ, नहीं, उतनी अगर एनर्जी डिफरेंस, अ, ज़्यादा है मतलब ज़्यादा एनर्जी लगेगी, ज़्यादा एनर्जी लगेगी मतलब लैम्डा छोटी होगी, बराबर इनवर्स रिलेशन है। तो एनर्जी अगर, सॉरी, एनर्जी अगर ज़्यादा है तो ये छोटी होगी, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखना, ऐसे सवाल आपके कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस में वो लोग पूछ लेते हैं। अब वो एक और चीज़ पूछते हैं, इनर डी कॉम्प्लेक्सेस बनेंगे या आउटर डी कॉम्प्लेक्सेस बनेंगे। इनर डी कॉम्प्लेक्सेस और आउटर डी कॉम्प्लेक्सेस के लिए एक चीज़ को मैं ध्यान रखना है, फिर से स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड और वीक फील्ड लिगेंड। अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होगा तो वो पेयरिंग करा देगा which will occupy the inner d orbitals, तो तब क्या बनेंगे आपके आउटर डी ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्सेस जो हैं वो बनेंगे। ये हो गई छोटी सी बात हमारी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, और बेसिकली हमारा जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स है मोर और लेस यहाँ पे वो हो ही जाता है। अब आपके जो लैंथेनाइड्स होते हैं, आपके जो, अ, लैंथेनाइड्स होते हैं, लैंथेनाइड्स एक्टिनाइड्स जो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं, उसमें जो सबसे मेजर पार्ट मुझे लगता है it is the F block, uh, sorry, अ, क्या बोलते हैं, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन की वजह से क्या होता है कि वहाँ पे जो लैंथेनाइड्स हैं उनकी जो, अ, साइज है उनमें सीधा सीधा ग्राफ ऐसा आ जाता है, बिना ज़्यादा दिमाग लगाए हुए, सीधी सीधी ये जो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे अपने लैंथेनाइड में आपकी जो ग्राफ का, अ, लाइक, अ, दिखेगी वो ग्राफ कुछ ऐसी दिखेगी। दूसरी चीज़ जो आपकी लैंथेनाइड्स करते हैं, they react, they react to nitrogen, oxygen, halogens, तो वो वाली जो रिएक्शन है, वो वाला जो चार्ट है, that is something that they can ask the questions. L N which is any lanthanoid, अगर वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनेगा, L N two O three, उसके साथ वो एन टू के साथ रिएक्ट कर सकता है, उसके बाद वो, अ, किसी हैलाइड के साथ रिएक्ट करता है, वो एक पर्टिकुलर रेशो में जो है वो रिएक्ट करेगा। तो व्हाट इज दैट रेशो? अगर आपकी एल एन इसने इसके साथ, अ, अ, वो किया है तो आपकी सीधी सीधी नाइट्राइड बन जाएगी एल एन एन, और वो मेटल है तो आपका जो नाइट्रोजन होगा that will be the in, in the form of nitride. उसके बाद एल एन एक्स थ्री, उसके बाद वाटर के साथ रिएक्ट करेगा L N O H thrice, metal के साथ रिएक्ट करेगा, क्या रिलीज करेगा, H two. So these are some reactions that your lanthanides show. अब उसके बाद मुझे एक चीज़ यहाँ पे मैं मेरे पास, अ, रह गई, अ, डी ब्लॉक में ही आपसे वो, अ, वो पूछ लेगा, मैग्नेटिक मोमेंट पूछ लेगा। मैग्नेटिक मोमेंट का जो आपका एक फॉर्मूला होता है mu is equals to under root N into N plus two. यहाँ पे एन का क्या है, what is N, N is the number of unpaired electrons. Mu is the dipole moment और N is the number of elect-, uh, number of unpaired electrons. अब वो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आएंगे कहाँ से, इस डी कॉन्फ़िगरेशन से ही आएंगे, but when they ask you the dipole moment they they go one step ahead and you have to cope up with it. ठीक है, उसके बाद हमने लैंथेनम के बारे में बात कर ली। और एक और चीज़ जो वो पूछ लेते हैं मेल्टिंग पॉइंट का ट्रेंड, क्योंकि वहाँ पे एक ऐसा जो है वो ऐसा सा कुछ डिप आता है, and that dip is at M N, tellurium, जो आपकी थ्री डी, फोर डी और फाइव डी सीरीज है आपके मेटल्स की, और जब आप उनका, अ, वो निकालते हो, मेल्टिंग पॉइंट निकालते हो, तो देयर कम्स जो एक्सपेक्टेड ट्रेंड ऐसे ऊपर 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 जा रहा होता है, there comes a dip and then it goes up, अ, ऊपर and then, uh, like it comes back down. So this is the trend जहाँ पे आपका पीक आता है, दैट इज मैंगनीज, अ, मैंगनीज, टेलूरियम, इन सब के लाइक जो वो एक्सेप्शंस बोल सकते हो वो वहाँ पर आ जाते हैं। ठीक है, कोऑर्डिनेशन हो गया डी एन एफ। उसके बाद हम फाइनली हमारे ऑर्गेनिक अ, ऑर्गेनिक पे आ जाते हैं फॉर क्लास ट्वेल्थ, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। चलो अब जब हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहला चैप्टर जो आता है हमारा आता है halo alkanes and haloarenes. Halo alkanes and haloarenes में सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होता है, एडिशन रिएक्शन। अब वो, अ, लाइक फॉर्मेशन कैसे कर सकते हैं? आपको, आपका अगर अल्कोहल लिया मैंने, अब उसको मैं यहाँ पे स-, अ, लाइक जो ओ एच है उसको सब्सटीट्यूट कर दूंगी सी एल के साथ, ठीक है। उसके अलावा मैं क्या कर सकती हूँ, डबल बॉन्ड पे मैं एडिशन करा सकती हूँ सी एल का इन प्रेजेंस ऑफ, नहीं नहीं ये तो नहीं होगा, हाँ तो यहाँ पे सीधी सीधी, अ, ले-, या तो फिर एसिडिक, एसिड कैटालिसिस कर दूँ मैं, और यहाँ पे सीधा सीधा सी एल जो है इसमें ऐड करवा दूँ। ये तो सिमेट्रिकल है हमारे, एंटी सिमेट्रिकल अगर होगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा, मार्कोनिकॉव रूल और खराश इफेक्ट। और दूसरी चीज़ आपके आ जाती है खराश इफेक्ट। मार्कोनिकॉव रूल आपका क्या कहता है, the negative part of the reagent goes to the carbon having less number of hydrogens. लिखूं, मार्कोनिकॉव रूल क्या कहता है, the negative part of the reagent will go to the carbon having, uh, less number of hydrogen. Basically it means that अगर मार्कोनिकॉव रूल है तो वहाँ पे एक स्टेबल कार्बोकैटायन फॉर्मेशन होगा during reaction mechanism, and that stable, uh, carbocation is the one which will live longer. It will finally get attached to the negative part of the reagent will finally attach to the stable, more stable carbocation. This is a very important reaction mechanism, पूछा जाता है फॉर श्योर। उसके बाद आता है हमारा खराश इफेक्ट। हमारा खराश इफेक्ट हम लोग कहाँ ऑब्जर्व करते हैं, हम लोग जहाँ पर फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म जहाँ पे आपको पेरोक्सी लिंकेज दिख जाए, ऐसी वाली लिंकेज दि-, दिख जाए और वहाँ से आप ऐड करना चाह रहे हो अपने, अ, अ, अल्कीन पे, एसिमेट्रिकल अल्कीन पे कुछ ऐड करना चाह रहे हो और आपको, अ, यहाँ पे, अ, वो दिख जाए इलेक्ट्रोलिसिस के दौरान या कुछ भी, तो वहाँ पे आपको पेरोक्सी लिंकेज अगर दिख जाता है रिएक्शन मैकेनिज्म में तो आपको समझ जाना है खराश इफेक्ट लगेगा। खराश इफेक्ट यहाँ पे क्या हो रहा था, मोर स्टेबल कार्बोकैटायन पे हमारी जो रिएक्शन है वो हो रही थी, यहाँ पे बेसिकली वैसा नहीं होगा, ठीक है। तो ये हो गई हमारे इंपॉर्टेंट, अ, लाइक मार्कोनिकॉव रूल और एंटी मार्कोनिकॉव रूल।
ठीक है भाई, उसके बाद एसिमेट्रिकल अल्कीन भी मैंने बता दिया। उसके बाद नेम्ड रिएक्शन आते हैं। नेम्ड रिएक्शन में क्या आता है हमारा, आता है Finkelstein reaction, Swarts reaction. Finkelstein reaction में क्या होता है, एन ए आई। Swarts reaction में क्या होता है, ए जी एफ। इन सब की रिएक्शन, लाइक, यहाँ पे नेम्ड रिएक्शन के बारे में ये तो तुम लोगों को पता होगा, नेम्ड रिएक्शन क्या क्या होती है। मैं इंपॉर्टेंट वाली पे टच करके निकलती हूँ। देखो ये हो गई मेरी फिंकलस्टीन रिएक्शन। तो बेसिकली आपके पास क्या होगा, सी एच थ्री एक्स होगा, एक्सचेंज हो जाएगी, सी एच थ्री आई हो जाएगा और एन ए एक्स। तो ये है हमारी फिंकलस्टीन रिएक्शन। बट इसे हैलोजन्स जो हैं वो तो यहाँ पे ऐसे एक्सचेंज हो जाएंगे, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे मेरे को एक इम्पोर्टेंट चीज़ अगर बतानी हो तो मैं बताती हूँ तुम लोगों को कायरालिटी के बारे में। तो सबसे पहले अगर उसने पूछा है हाउ मेनी आइसोमर्स कैन, तो आप सीधा सीधा आपको two to the power n कर लेना है, when n, where n is the number of chiral centers in your molecules. The condition is there should be no plane of symmetry, plane point या लाइन ऑफ सिमेट्री जो है वो सब नहीं होना चाहिए, तब आप ये फॉर्मूला लगाओगे और आपको पता पड़ जाएगा how many number of stereo isomers, number of stereo isomers अगर उसने फाइंड करने के लिए बोला है, आप सीधा सीधा two to the power n लगा दोगे, वेयर एन, अच्छा ये फॉर्मूला है is for the number of stereo isomer, where n is the number of chiral centers present in the molecule. ठीक है भाई, तो ये यहाँ पे छोटी सी बात हो गई कायरालिटी की। अब कायरालिटी के इसमें आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है, एनांशियोमर्स और diastereomers. Enantiomers are, what are enantiomers? Enantiomers are non-superimposable mirror images of each other. Non-superimposable mirror images of each other. और वहीं पे दूसरा जो टाइप होता है, not of enantiomers, stereo isomers में दूसरी चीज़ के बारे में जब हम बात करते हैं दैट इज डायास्टीरियोमर्स। डायास्टीरियोमर्स तो अगर आपको कोई ऐसे पूछ रहा है, दो कंपाउंड्स दे देगा और पूछेगा what are these, what is the relation between two, तो अगर आपके वो non superimposable mirror images होते हैं तो वो एनांशियोमर्स होंगे। अगर वो सिर्फ नॉन मिरर इमेजेस है, सेम उनकी molecular formula is the same, उनका स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, it's is three D arrangement which is changing, और वो अपने like non superimposable non mirror images हैं, तो वो non superimposable नॉन मिरर इमेजेस अगर हैं तो वो आपका क्या बनेगा, वो आपका बनाएँगे डायास्टीरियोमर्स। ठीक है, बढ़िया बात है। अब हम लाइक और आगे बढ़ते हैं। जैसे अभी हम लोग अगर अगर बा, बात करें अल्कोहल्स, फिनॉल्स एंड ईथर्स, अब इसी लाइक इन्हीं के केस में मैं अलग अलग इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन भी बता सकती हूँ। जैसे मेरा, हाँ ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, aryl compounds, aryl halides basically. एक चीज़ को एक चीज़ को ध्यान में रखना, वो लोग आपको अगर अराइल हलाइड्स पूछते हैं तो अराइल हलाइड्स में आपने क्या ध्यान में रखना है, aryl halides they have to be aromatic and your halide has to replace one of your hydrogens in your uh, aromatic compound, और वो डायरेक्टली अटैच्ड होना चाहिए आपके sp2 hybridized carbon से। As long as your compound as a whole is aromatic then it is fine. जैसे कि ये हो गया, ये क्या हुआ, ये आपका अराइल हलाइड हुआ। वहीं पे अगर मैं ये लूँ, this is not an aryl halide, this is an aryl halide. Even if यहाँ पे दो लाइक पाई इलेक्ट्रॉन से हकल्स रूल फॉलो हो भी रहा है तो this is an sp3 hybridized carbon, तो वहाँ पे कंप्लीट कॉन्जुगेशन नहीं होगा, तो वो एरोमेटिक नहीं हो पाएगा। और अगर वो एरोमेटिक नहीं हो पाएगा तो फिर आपका अराइल कंपाउंड का आएगा, अराइल तो अराइल तो मतलब एरोमेटिक तो है ही नहीं, तो वो अराइल नहीं होगा। तो ऐसी जब छोटी मोटी जो चीज़ें हैं उनको ध्यान में रखना। अब उसके बाद हम लोग, मैं तुम लोगों को बताती हूँ ये ये क्या गया, हम्म हम बात करते हैं हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। तो अगर आपको कहीं पे BH3 in presence of THF दिख जाता है तो आपको समझना है यहाँ पे क्या हो रहा है, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रही है, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रही है। इसका मतलब क्या होगा, अगर जो भी आपका एल्कीन है उसके टर्मिनल, ये अगर ये एल्कीन आपका रिएक्टेंट है, ये आपका रिएजेंट है, तो आपका प्रोडक्ट क्या होगा, it will be a primary और a terminal alcohol. Primary और a terminal alcohol is something that you find in case of BH3 and THF। ठीक है भाई, ये भी हो गया। आगे बढ़ते हैं और चीज़ें देखते हैं। अब जो आती है फिनॉल, फिनॉल की एसिडिटी जो होती है, जो मैंने अभी लाइक इलेवेंथ के लाइक इलेवेंथ वाले हाफ में भी बताया था कि जब आप फिनॉल को ले लेते हो तो आपकी एसिडिटी पूछ ली जाती है, उसके लिए आपको इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग जो कंपाउंड है उन पर खास ध्यान रखना है। अब ऐसा देखना कि अगर आपको बोल दिया जाए कि आपको फिनॉल से कोई चीज़ बनानी है, तो अगर आप यहाँ पे Na लो या NaOH की टर्म्स लोगे तो आपको क्या पता पड़ेगा कि वो जो वहाँ पे CO बॉन्ड है वो वहाँ पे हो जाता है ब्रेक। ठीक है, तो ये तो हुई मेरी अराइल अल्कोहल के बारे में बात। और अगर मैं अल्काइल अल्कोहल के बारे में बात करूँ और अल्काइल अल्कोहल की ऑक्सीडेशन के बारे में बात करूँ, मेरे पास तीन डिफरेंट कंडीशंस आती हैं जहाँ पे मेरे पास प्राइमरी अल्कोहल है, सेकेंडरी अल्कोहल है और टर्शरी अल्कोहल है। तो एक चीज़ ध्यान रखना, अगर आपके पास C U five eight five seventy three kelvin दिखता है तो this is an oxidising condition for these two, primary और सेकेंडरी अल्कोहल अगर आपको दिखता है और in presence of C U five seventy three kelvin दिखता है तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन होगा और कार्बोनिल ग्रुप बनेगा। यहाँ पे क्या था, सी ओ एच था, तो वहाँ पे क्या बनेगा, सी डबल बॉन्ड ओ। अब एक चीज़ ध्यान में रखना, अगर टर्शरी अल्कोहल है आपका तो टर्शरी अल्कोहल के केस में आप नहीं बना सकते हो उसको कार्बोनिल, आप नहीं कर सकते उसकी ऑक्सीडेशन, तो होगा क्या, वहाँ पे डिहाइड्रेशन हो जाएगा और आपकी एल्कीन बन जाएगी। क्या होगा, डिहाइड्रेशन होगा और आपकी क्या बनेगी, एल्कीन बन जाएगी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा आ, वो अल्कोहल के बारे में। उसके बाद Williams Williamson synthesis, Williamson synthesis for क्या होती है भाई, विलियमसन सिंथेसिस फॉर ईथर्स, कि विलियम विल, एक second, Williamson synthesis the only named reaction जो मुझे ईथर की इंपॉर्टेंट है अभी। ठीक है, तो वहाँ पे हमारा होता है आ, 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 क्या बोलते हैं, हेलोअल्केन्स, हेलोअरीन्स, और हमने की है थोड़ी बात अभी अल्कोहल, फिनॉल्स और ईथर्स की। अब उसके बाद हम आ जाते हैं aldehydes, ketones and carboxylic acids. Aldehydes, ketones and carboxylic acids. तो अब आपको एक चीज़ ध्यान में क्या रखनी है, यहाँ पे हम लोग शुरू करेंगे एल्डिहाइड, कीटोन्स और कार्बोक्सिलिक एसिड में अल्कोहल्स, उसका ऑक्सीडेशन अगर वन स्टेप ऑक्सीडेशन होता है तो वो बनाते हैं एल्डिहाइड्स, कीटोन्स, और एल्डिहाइड्स कीटोन्स का वन स्टेप ऑक्सीडेशन और आगे हो गया तो वो बनता है carboxylic acid, and on complete oxidation carboxylic acid will convert to CO2। और इसका सवाल आपको वो लोग मोल कॉन्सेप्ट से मिला के पूछ लेंगे कि आपको दे देंगे कि ये, ये वाला पर्टिकुलर एल्केन है या फिर ये वाला पर्टिकुलर एल्केन, एल्कीन जो भी कुछ दिया आपको, और उसको पूछेंगे कि हाउ मेनी मोल्स, ये आपको यहाँ पे इसका ग्राम वेट दे दिया और पूछ देंगे how many moles of oxygen is required for complete oxidation of this compound. ठीक है भाई, एल्डिहाइड कीटोन्स की अब अगर, अगर मैं बात करूँ तो एल्डिहाइड्स कीटोन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे दिमाग में आती है वो क्या आती है, एल्डोल कंडेंसेशन एंड कैनिजारोस।
क्या है स्पेलिंग इसकी, एल्डोल कंडेंसेशन और कैनिजारोस, इसको आप आइडेंटिफाई करोगे कैसे, इसकी आइडेंटिफाई कैसे करोगे, इसकी कंडीशंस जो है यहाँ पर आपको बेसिक कंडीशन दिख जाएगी, ठीक है। तो जहाँ पे भी आपको ऐसे अगर दिखता है, बेसिक कंडीशन दिखती है और आपके पास एल्डिहाइड्स और कीटोन्स हैं, आपको उसमें से अब अल्फा हाइड्रोजन्स प्रेजेंट हैं नहीं है, उसके बेसिस पे अल्डोल करना है, कैनिजारोस करना है, वो चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। बट अगर आपको एल्डिहाइड्स और कीटोन्स दिखते हैं तो आपको समझ जाना है कि आपने एल्डोल कंडेंसेशन कराना है या तो कैनिजारोस कराना है। अब उसमें से आपको सेल्फ प्रोडक्ट करना है या कौन सा प्रोडक्ट करना है, that is something according to, according to the question, वो आपको देखना पड़ेगा। और कैनिजारोस में क्या होगा, कैनिजारोस में आपके पास एक ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट बनेगा और एक रिड्यूस प्रोडक्ट बनेगा। तो बेसिकली अगर आपके पास कार्बोनिल है तो आपके पास एक अल्कोहल बनेगा और एक आपके पास बनेगा एसिड, ठीक है, ऑलराइट। और अगर, अ, लाइक, अ, हम लोग कार्बोक्सिलिक एसिड्स की अगर बात करें, कार्बोक्सिलिक एसिड्स में एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है डीकार्बोक्सिलेशन। वो किसके प्रेजेंस में होता है, वो प्रे-, अ, वो सोडियम के, अ, सोडियम मेटल के प्रेजेंस में होता है। वो वहाँ से, अ, सॉरी, अ, सी ए ओ के प्रेजेंस में होता है। जब आप, अ, decarboxylation in case of carboxylic acid करना चाहते हो, decarboxylation in case of carboxylic acid करना चाहते हो तो that happens in presence of, uh, C A O which is, uh, calcium oxide. Hmm. So वही, uh, लाइक जैसा मैं बोल रही थी, जो कार्बोक्सिलिक एसिड्स होते हैं, carboxylic acids in presence of N A O H and C A O, तो वहाँ पे क्या होगा, डीकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा। बेसिकली अगर ये था तो आपका सिर्फ बेंजीन जो है वही बचेगा, ठीक है। तो ये हो गई हमारी एल्डिहाइड्स, कीटोन्स, कार्बोक्सिलिक एसिड्स में जो, अ, लाइक इंपॉर्टेंट चीज़ें मुझे लग रही थी वो सारी। एक चीज़ यहाँ पे हम लोग इंपॉर्टेंट भूल रहे हैं, अ, सॉरी वो प्रीवियस, अ, इसमें है, वो हमने लाइक, अ, पढ़ा भी है दो, और वैसे अमाइंस शुरू ही करें, अमाइंस में ही शुरू करते हैं इसको। In presence of NaNO2, Sandmeyer's reaction, like this, uh, like this mechanism is something used in the formation of what? Formation of aryl halides, ठीक है, इसलिए वहाँ पे भी बोला जाता है, बट अमाइंस में भी कर सकते हैं। प्राइमरी अमाइन ही है हमारे पास। NaNO2 ये है हमारा सैंडमेयर्स रिएक्शन, बड़ी फेमस चीज बनाता है, डायजोनियम, बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड।
ठीक है, और उसके बाद अगर मैं उसको सी you to x to, जो भी मेरा एक्स होगा वो आपके इसको रिप्लेस कर देगा, क्या बनाएगा, एक्स। ठीक है, तो ये होता है हमारा सैंडमेयर्स रिएक्शन। इसी को अगर मैं वार्म वाटर के साथ ट्रीट कर दूं तो क्या बनाएगा, फिनॉल। तो एक ही हमारा जो स्टार्टिंग प्रोडक्ट है उससे हमारे पास कई सारी चीज़ें मिल जाती हैं। उसके बाद हमारा एक और इम्पॉर्टेंट रिएजेंट होता है P D B S O four, और अगर मेरे पास ये है, आपके, आपको मिलेगा क्या, P D B S O four जब असाइल क्लोराइड के साथ रिएक्ट करता है वो उसको कन्वर्ट किस में कर देता है, एल्डिहाइड में। अब उसके बाद जो सबसे बहुत ही फेमस सी रिएक्शन होगी यहाँ पे, दैट वुड बी अमाइंस में हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन। ठीक है, हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन में क्या होता है, आपको इथेनॉलिक, अ, एन ए ओ एच दिया जाता है। आपको, अ, अ, उसकी कंडीशन को अगर, अ, वो करना है, आइडेंटिफाई करना है, तो आप कैसे करोगे, हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन के लिए आपको, अ, अ, B R two in presence of N A O H दिखेगा। B R two in presence of N A O H, तो basically C double bond O N H two से सपोज, उप्स, ये केस है मेरे पास, और यहाँ पे मुझे हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन अगर दिखती है तो ये अमाइन बनाने का मेरे पास बेसिकली तरीका है या प्राइमरी अमाइन बनाने का तरीका है, और ये चीज़ हो जाएगी। ठीक है, तो ये तो हो गई जो, उम, लाइक, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिएक्शंस थी, उनके बारे में तो हमने कर ली है बात। ठीक है, अब उसके बाद यहाँ पे जो छोटी मोटी जो क्वेश्चन बेस्ड, अ, लाइक क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव से अगर मैं देखना चाहूँ तो मेरे पास क्या क्या आ जाएंगी क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव से। मेरे पास acylation, alkylation and in presence of a substituent. अगर सब्सटीट्यूएंट लगा हुआ है तो कहाँ पे जाना चाहिए। से सपोज मेरे को असा-, मुझे असाइलेशन करानी है, सॉरी मेरे पास कोई OH ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, OH ग्रुप के प्रेजेंस में this an activating group, और अगर मैं असाइलेशन कराना चाहती हूँ तो क्या होगा, बेसिकली वो एक्टिवेटेड साइड पे मेरे पैरा पोजीशन पे चला जाएगा असाइलेशन।
ठीक है, एक सेकेंड, सॉरी, असाइलेशन, वैसे ही अल्काइलेशन भी होता है, इसी प्रोसेस से होता है, C H three C L हो जाता है वहाँ पे in presence of Lewis acid. अब वो ऐसे डायरेक्टली नहीं बोलेगा कि मैं असाइलेशन कर रहा हूँ, वो आपको क्या बोल देगा, आपको ये, अ, असाइल क्लोराइड दे देगा और बोलेगा in presence of a Lewis acid. So be vigilant about कि वो कौन से वर्ड्स को यूज़ कर रहा है और कैसे वर्ड्स को यूज़ करना चाह रहा है और किस वे में डायरेक्ट कर रहा है आपको। ठीक है, तो बेसिकली हमको सब्सटीट्यूशंस को ध्यान में रखना है जब हम इनके बारे में बात करें। अ, जब हम सब्सटीट्यूशन के बारे में बात करें तो हमें उनके ऊपर लगे हुए डीएक्टिवेटिंग ग्रुप्स, एक्टिवेटिंग ग्रुप्स जो हैं उनको ध्यान में रखना ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमने जो है हमारा जो रिवीजन था, क्विक रिवीजन फॉर केमिस्ट्री, यहाँ पे हम लोग विथ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एंड करते हैं। ठीक है, चलो all the best for your exam. थोड़ा ही टाइम बचा है but you will do very well, we have faith in you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए SciAstra और करें अपने IAT and NEST का सपना साकार। Download the app now.